हेलो एवरीवन, नमस्कार, आप सबका वेलकम है लेट्स क्रैक UPSC CSE में। और आज की क्लास में हम अपना Fundamental Rights वाला जो चैप्टर है वो स्टार्ट करने वाले हैं। थोड़ा सा तबीयत डाउन था तो क्लास में प्रॉब्लम हुई, लेट हुई, तो आज लंबी क्लास नहीं रहेगी, एक शॉर्ट एंड स्वीट क्लास रहेगी, ठीक है। आ, क्योंकि हेल्थ थोड़ा सा ठीक नहीं है, गले में और बाकी, तो मे बी वन आवर के अराउंड हम ये क्लास रखेंगे, उसको लेकर के चलते हैं। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम Fundamental Rights के बारे में पढ़ेंगे और यूपीएससी का या किसी भी एग्जाम में अगर हम अगर पॉलिटी को देखते हैं, उसके क्वेश्चंस को देखते हैं, तो सबसे ज़्यादा मोस्ट क्वेश्चंस जो आते हैं वो Fundamental Rights से ही आते हैं। यहाँ से कोई ना कोई वन या टू, एक या दो क्वेश्चन हर एग्जाम में आपके पास आना ही आना है। तो one of the most important chapters जो है M Laxmikanth का पॉलिटी के, वो Fundamental Rights है, मौलिक अधिकार है। तो इन सभी Fundamental Rights को सीक्वेंस में बारी बारी से एक एक करके हम इसको समझेंगे, ठीक है। जो नए दोस्त हैं, अगर आप जितने भी मेरे दोस्त हैं, अगर आप मेरे बारे में नहीं जानते हैं तो मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने डबल एम ए किया है, बीएड, एमफिल, पीएचडी सब क्वालिफाइड है। अगर आप इंडिया के सब कंप्लीट टॉप एजुकेटर्स के साथ स्टडी करना चाहते हैं बेसिक टू एडवांस, तो और आप चाहते हैं कि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, रिजल्ट निकल जाए, तो उसके लिए आप Unacademy का कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा, जो कि आपके लिए मैंडेटरी है। अगर उसको ज्वाइन करेंगे तो आप एग्जाम क्वालिफाई करेंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका चांस रहेगा कि आप बहुत अच्छा रैंक लेकर के आ सकते हैं। यहाँ पर इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर्स एक साथ स्टडी करवाते हैं और भी बहुत एजुकेटर्स हैं, 150 के अराउंड सबकी क्लासेज आपको अवेलेबल हो जाती हैं। hindi, इंग्लिश, बाइलिंगुअल, किसी भी मोड में आप क्लास वहां पर कर सकते हैं। अभी आपके लिए बहुत सारे ऑफर्स अवेलेबल हैं Unacademy पर, लाइक वन ईयर के कोर्स पर आपको एक्सटेंशन मेंस तक के लिए मिलता है, टू या थ्री मंथ एक्स्ट्रा मिल जाएंगे आपको। दो साल का कोर्स लेते हैं तो टू ईयर के कोर्स पर वन ईयर फ्री है। थ्री ईयर का कोर्स लेते हैं तो उस पर भी वन ईयर फ्री है। तो जो स्टूडेंट स्कूल में हैं या कॉलेज में हैं उनके लिए थ्री टू फोर ईयर का बड़ा अच्छा पैकेज बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आपके लिए अवेलेबल हो जाता है। तो ये फीस बहुत कम है, मिनिमम फीस है, है ना, one year, two year, three year, reasonable बहुत ही। और कॉम्बो कोर्स, इसमें ऑप्शनल जीएस सब इंक्लूड है, ठीक है, प्री मेंस इंटरव्यू सब चीजें इसी में इंक्लूड होती है। तो आप इसको ज्वाइन कीजिएगा। ट्राई करना है कि मिनिमम टू ईयर का कोर्स ज्वाइन करें, उससे कम में कोई इतना बेनिफिट होता नहीं है। टू ईयर तो मस्ट है करना, और फीस भी कम है, इसको कर सकते हैं। इसमें आपको हेल्प मिलेगी ये कोड लगाने के बाद। ये जो फीस है ना, ये डिस्काउंट के बाद इससे डिस्काउंट होगा, L Y L I V, ये रेफरल कोड याद रखिएगा। इसको अप्लाई करके ज्वाइन करेंगे तभी ये फीस होगी, विदाउट इसके आपका ये डिस्काउंट नहीं होगा, ये फीस नहीं मिलेगी। तो रेफरल कोड यही लगाना है। <clears throat> साथ ही आपको सारी टेस्ट सीरीज प्री आपके जीएस के मेंस की और ऑप्शनल इनकी टेस्ट सीरीज भी कंप्लीटली इन्हीं कोर्सेज के साथ फ्री मिलती हैं। नोट्स आपको मिलते हैं कंप्लीट Unacademy के notes, bilingual Hindi English as PDF के फॉर्म में, इवन बुक्स भी आपके पास घर पर पहुंचा दी जाती हैं। नए ऑप्शनल इलेवंथ अगस्त से स्टार्ट हो चुके हैं, अगले नए ऑप्शनल एटीन्थ अगस्त से स्टार्ट होंगे, ठीक है। आपके पास ट्वेंटी बुक का सेट Unacademy आपके घर पर भेजता है, जिसमें बेसिक टू एडवांस सारे के सारे टॉपिक्स को कवर किया गया है। हंड्रेड परसेंट कवरेज है पूरे का यूपीएससी के सिलेबस की टॉपिक वाइज, तो इस इससे बेटर बुक्स आपको कहीं नहीं मिलेंगी। तो ये आपको कोर्स के साथ अवेलेबल है, जब भी कोर्स ज्वाइन करेंगे तो फ्री आपको रहेंगी, आपके घर पर पहुंचा दी जाएंगी। आप Unacademy से एजुकेशन लोन भी ले सकते हैं, अगर आप वन टाइम पेमेंट नहीं करना चाहते, ईएमआई में पेमेंट करना चाहते हैं तो एजुकेशन लोन के थ्रू भी मंथली ईएमआई में पेमेंट कर सकते हैं या क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं। तो एजुकेशन लोन के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए मेरा, वहाँ पर आपको डिटेल्स मिल जाएंगी मेरी, और मुझसे बात कर लेना डायरेक्ट। टेलीग्राम चैनल का नाम है Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से बोल देता हूँ, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। क्लासेस के नोटिफिकेशन, पीडीएफ सब वहां पर ही अवेलेबल होता है। हर संडे को आप Unacademy कॉम्बैट में प्ले करके स्कॉलरशिप जीत सकते हैं, बहुत बेहतरीन स्कॉलरशिप्स होती हैं। ये फ्री एंट्री होती है, इसमें भी L Y L I V E इस कोड के साथ फ्री एंट्री आपको मिलेगी। नए बैचेस जो हैं वो एटीन्थ अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। इलेवंथ अगस्त से नए स्टार्ट हो चुके हैं, अगले एटीन्थ अगस्त से स्टार्ट है। आपको उसके लिए Unacademy का ऐप लर्न डाउनलोड करना पड़ेगा एडमिशन लेने के लिए, सब्सक्रिप्शन के लिए। फिर अपना गोल सेलेक्ट करना पड़ेगा यूपीएससी सीएससी, फिर ये ग्रीन कलर में जो गेट सब्सक्रिप्शन है इस पर टच करना पड़ेगा, तो फिर आपके सामने इस तरीके के कोर्सेज ओपन हो जाएंगे। माफी चाहूंगा थोड़ा सा एनर्जी इसलिए लो है क्योंकि <clears throat> हेल्थ, गला जो है आज थोड़ा सा ठीक नहीं है, तो मे बी स्लो पिच पर आप थोड़ी सी चीजें चल रही हो। Unacademy पर दो टाइप के क्लासेस आपको मिलेंगी, एक प्लस और एक आइकॉनिक। सारी चीजें सेम हैं दोनों में। आइकॉनिक में कुछ चीजें एक्स्ट्रा बेनिफिशियल है, जैसे Unacademy की तरफ से आपको एक पर्सनल मेंटर यहाँ पर अवेलेबल हो जाता है जो आपको गाइड करते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर आंसर राइटिंग की फैसिलिटी मिलती है कि रेगुलर आप आंसर राइटिंग वहां पर कर सकते हैं, चेक करवा सकते हैं, मॉडल आंसर आपको मिलते हैं। तो उसमें आपको मेंस में बड़ा फायदा होता है, बेटर रहेगा आपके लिए। हाँ, अगर आप इसमें चाहते हैं कि फीस में डिस्काउंट कर लें, ये जीएस की फीस है, ओनली जीएस की फीस है, प्लस और आइकॉनिक की, इसमें ऑप्शनल ऐड करके कॉम्बो हो जाता है और बहुत एक्स्ट्रा डिस्काउंट कॉम्बो में मिल जाता है। अगर आप डिस्काउंट चाहते हैं टेन परसेंट और हमारी पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं तो ये रेफरल कोड याद करके लगाइएगा, एल वाई लाइव, ये कोड टू सक्सेस है आपका, L Y L I V E, code to success इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि टेन परसेंट डिस्काउंट भी होता है और साथ में मैं पर्सनली भी गाइड करता हूं और मेरे सारे स्टूडेंट्स को मैं पर्सनली ही गाइड करता हूं। आप जब भी बात करेंगे, आप ट्राई करके देखिएगा पहले, सब्सक्रिप्शन लेने से पहले डायरेक्ट वन ऑन वन बात करना कॉल पर, ठीक है। आपको सारी डिटेल्स हमारी मिल जाएंगी Unacademy के जो टेलीग्राम चैनल है Lalit Yadav की पाठशाला, उससे आपको सारी पर्सनल डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, आप डायरेक्ट मेरे से कॉन्टेक्ट कर पाएंगे, ठीक है।
तो उसके बाद आपको यकीन रहेगा कि direct without manager without assistant के एक टीचर से अगर आपको गाइडेंस चाहिए तो यही रेफरल कोड आपको हेल्प करेगा, क्योंकि पर्सनल गाइडेंस सबसे इंपॉर्टेंट है और टीचर की गाइडेंस में ही एग्जाम क्वालिफाई होगा। विदाउट टीचर की गाइडेंस के बहुत प्रॉब्लम होगी लाइफ में, है ना। क्लासेस तो हर जगह मिल जाएंगी, लेकिन प्रॉपर वे में आपको मेंटर की रिक्वायरमेंट होगी, उसके लिए ये रेफरल कोड मस्ट है, इसको अप्लाई कीजिएगा LYLIVE, ठीक है। कभी भी ज्वाइन करें तो एक बार ट्राई करना है कि बात कर लें टीचर के साथ, अगर डायरेक्ट बातचीत हो जाती है that mean personal guidance मिल जाएगी, अगर नहीं होती है तो फिर आप सब लोग समझदार हैं। ऑप्शनल आप ज्वाइन कर सकते हैं LYLIVE कोड के साथ, कोई भी ऑप्शनल, जो भी ऑप्शनल आप ज्वाइन करना चाहें सेपरेटली, इसमें भी आपको डिस्काउंट अवेलेबल हो जाएगा। ये मेरे कोर्सेज हैं ऑप्शनल, दो मैं स्टक करा पढ़ाता हूँ, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटिकल साइंस, और भी जीएस का बहुत बड़ा एरिया मैं कवर करता हूँ। साथ ही रिसेंट में जल्दी ही मैं स्पेशल क्लासेस में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन स्टार्ट करने वाला हूँ ऑप्शनल, तो वहाँ पर आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं। Unacademy की स्पेशल क्लासेस पर मैंने एमसीक्यू कंप्लीट करा दिए हैं। स्पेशल क्लासेस जो है ना, फ्री क्लासेस होती हैं, उसमें मैंने एमसीक्यूज करवाए हैं आपको, 1000 एमसीक्यूज मैं कंप्लीट करवा चुका हूँ। तो अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं पॉलिटी का तो वहां पर टेस्ट उधर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं आज की क्लास और स्टार्ट करते हैं Fundamental Rights का। तो जरा जोश बताइए कैसा है भाई जोश, हाउस द जोश, जोश है कि नहीं आप में आज? कैसा है जोश जी, हाउस द जोश, जिंदा है कि नहीं? जल्दी ही ओपन हो जाएगा, थर्ड चैप्टर का Part 1 है, जल्दी ही इसको ओपन करवा देंगे, चिंता नहीं कीजिए उसके लिए, थोड़े टाइम में उसे भी ओपन करवा दिया जाएगा। आप लोग बस क्लासेस को लाइक शेयर करते चले जाना है, लाइक शेयर करते चले जाना है और हाई जोश रखना है। मेरा जोश थोड़ा सा डाउन है क्योंकि थोड़ी सी हेल्थ की प्रॉब्लम है, तो इसलिए थोड़ा सा जोश डाउन है, लेकिन जब मैं कंटिन्यू करूंगा क्लास में आपको चीजें पढ़ाने लगूंगा तो मेरा जोश अपने अपने आप ऊपर होता चला जाएगा। आज मैराथन क्लास नहीं होगी, एक छोटी क्लास होगी, मे बी छोटी क्लास का शॉर्ट एंड स्वीट, हमारी जो मेरे वर्ड्स में शॉर्ट एंड स्वीट है उसका मतलब होता है 1 टू 1.5 आवर्स, ठीक है। वो छोटी, बहुत छोटी नहीं, क्योंकि अपनी जो नॉर्मल क्लास है वो 3 प्लस आवर्स की होती है, 3 आवर प्लस की क्लासेस होती हैं, लेकिन आज शॉर्ट का मतलब 1, उसका मतलब ये मत समझना है कि 10 15 30 मिनट में ओवर हो जाएगा, 1 आवर के आसपास जरूर चलेगी। चलिए जी, तो Fundamental Rights आपका सबका हॉट फेवरेट टॉपिक है। आपसे अभी मैं पूछ लूं कि बताओ कौन कौन से फंडामेंटल राइट हैं, तो हर कोई एक्सप्लेन कर देगा Fundamental Rights को, सारे आर्टिकल भी लिख करके भेज देंगे कमेंट बॉक्स में कि sir these are the fundamental rights we have, है ना, sir I we know all the fundamental rights, wow sir.
है ना, क्योंकि उन्हीं के आधार पर, उन्हीं के बेस पर हम इतना आगे बढ़े हैं ना, उन्हीं का यूज करते करते हम इस तरीके के एकदम बिल्कुल फ्रीडम, एकदम लिबर्टी के साथ एक अच्छी लाइफ अपनी जी पा रहे हैं। तो इन सभी चीजों का एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए। जैसे केवल अगर आप बुक रीड करोगे तो बुक में तो आपको केवल प्री ओरिएंटेड चीजें कुछ बेसिक बेसिक मिलेंगी। यहां पर हम उसका एनालिसिस करेंगे प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से। इवन ऑप्शनल पीएसआईआर और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी इन सभी चीजों का एनालिसिस करते हैं। अब बात करते हैं स्टार्टिंग की, कि Fundamental Rights जो इसकी बात कर रहे हैं, क्या हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में आए कहां से। Fundamental Rights इंडिया ने बहुत बेटर वे में अपने सारे सिटीजन्स को प्रोवाइड किए हैं। लेकिन ये ध्यान रखना कि हम इंडिया जो है ना वो फर्स्ट कंट्री नहीं थी जिसने अपने सिटीजन्स को Fundamental Rights दिए। आमतौर पर मैक्सिमम जो इंडियन सिटीजन है ना उनको लगता है कि यार इंडिया में ही है Fundamental Rights बहुत अच्छे। रीजन ये है कि हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज है ना, जो आस पड़ोस के देश हैं, हम उनको देखते हैं, क्योंकि उन्हीं का, हमारे नेबर का, हमारे पड़ोसी का हमारे ऊपर ज्यादा इंपैक्ट रहता है, उनके साथ ही हम कंपेरिजन भी करते हैं चीजों में। आप एक ये नॉर्मल ट्रेंड है, आप जहां पर रहते होंगे ह्यूमंस का भी ट्रेंड आप देखोगे कि आपकी फैमिली है और आपके पड़ोस में आपकी एक फैमिली है, नेबर की फैमिली है, तो आपका हमेशा कोशिश रहेगी कि उनके साथ कंपैरिजन करना कि नेबर के पास कौन सी गाड़ी है, कौन सी कार है, मैं उससे अच्छी कार लाऊंगा, है ना। नेबर के पास कौन सा डॉगी है, मैं उससे अच्छा डॉगी लेकर के आऊंगा, है ना। नेबर की वाइफ कैसी है, है ना, मैं उससे भी बढ़िया वाइफ लाऊंगा, है ना। नेबर का हाउस हस्बैंड कैसा है, मैं उससे भी बढ़िया हस्बैंड लेकर के आऊंगी। तो वो कंपेरिजन करते हैं उसी से, तो हम नॉर्मली वहीं तक लिमिटेड रह जाते हैं। फिर वो ऐसे में जब हम इंडिया की नेबरिंग कंट्री से कंपैरिजन करते हैं तो हमें लगता है राइट्स ही नहीं है। पाकिस्तान में तो राइट्स का कवाड़ा है, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, उतने राइट्स है ही नहीं जितने इंडिया में राइट्स हैं। इंडिया में तो बड़े ही बेहतरीन बेहतरीन राइट्स हैं। तो मैक्सिमम लोगों को ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि Fundamental Rights जो है वो इंडिया ने ही बनाए, इंडिया ने ही प्रोवाइड करे, इंडिया ने ही इनका एस्टेब्लिशमेंट किया। लेकिन ऐसा नहीं है। Fundamental Rights की एक बहुत लंबी हिस्ट्री रही है, एक बहुत हिस्टोरिकल स्टार्टिंग अगर हम बात करें तो मैग्ना कार्टा जो बोला जाता है ना, उन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा, डिटेल से बताएंगे। पहले ये चीज समझिए कि हम इंडियंस जो हैं, हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो कॉन्स्टिट्यूशन में हमने Fundamental Rights जब इन्वॉल्व किए, डाले, तो उसके लिए हमने पूरे वर्ल्ड के सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूशन को हमने अच्छे से स्टडी किया, उनको स्टडी किया, पढ़ा, और फिर वहां से हमने मेन मेन फीचर्स, अच्छे अच्छे चीजों को आइडिया लेते हुए, उनसे इंस्पायर होते हुए Fundamental Rights को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंडिया में कि कौन कौन से आर्टिकल में Fundamental Rights हैं, तो आर्टिकल 12 से 35 जो है वो Fundamental Rights से को डील करते हैं। पार्ट 3 है, तो ये दोनों चीजें जो है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अपने नोट्स में बना लेना, अगर आप नोट मेकिंग करते हैं या हाईलाइट करते हैं बुक के अंदर, तो यहां से इस तरीके से हाईलाइट कर लेना कि आर्टिकल 12 टू 35 और पार्ट 3 कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें Fundamental Rights है। सबसे फर्स्ट लाइन, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन, बिकॉज यहां से यूपीएससी के प्रीलिम्स में और भी बाकी सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाते हैं कि पॉलिटिकल राइट्स कौन से पार्ट में, इंडिया के कौन से पार्ट में, कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट में है। हम इनको बेसिकली Fundamental Rights को पॉलिटिकल राइट्स बोलते हैं, वो मैं एक्सप्लेन करूंगा। Fundamental Rights कौन कौन से आर्टिकल में है, फिर आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे, ठीक है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, एक इंपॉर्टेंट चीज है। मैक्सिमम लोगों को लगता है, एक मिसकॉन्सेप्ट जो बहुत सारे स्टूडेंट्स में बना हुआ है, वो क्या गलत अंडरस्टैंडिंग बनाते हैं, उनको लगता है कि आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 32 तक बस यही Fundamental Rights है। क्योंकि नॉर्मली जो स्कूलिंग हमारी होती है या कहीं भी कोई बेसिक बुक है हम स्टडी करते हैं तो हम इन्हीं राइट्स की बात करते हैं, राइट टू इक्वालिटी, लिबर्टी, है ना, अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, रिलीजन, एजुकेशनल और वो राइट्स है ना, माइनॉरिटी राइट्स जिसको बोलते हैं, शिक्षा और संस्कृति, एजुकेशन एंड कल्चरल राइट्स और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो उनको ये पता ही नहीं मैक्सिमम को कि आर्टिकल 12, 13 और आर्टिकल 33, 34, 35 ये सब भी Fundamental Rights का ही पार्ट है, मौलिक अधिकारों का ही पार्ट है, और उनसे रिलेटेड जो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रोविजंस हैं, जो इन 14 से 32 में जो आपको Fundamental Rights दिए गए ना, इन Fundamental Rights से रिलेटेड जो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रोविजंस हैं वो प्रोविजंस आपको आर्टिकल 12, आर्टिकल 13, आर्टिकल 32, आर्टिकल 33, आर्टिकल 34, आर्टिकल 35 इसमें आपको मिलते हैं। सॉरी 32 में तो हो गया। इन सब आर्टिकल्स को जिनको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, उनका यूज नहीं करते, इन्हीं में दिए गए हैं। और ये सब जो है मेंस का बहुत इंपॉर्टेंट एरिया हो जाता है, मेंस प्लस प्री, इन दोनों ही जगह पर इसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और यहां से क्वेश्चंस जो हैं हमेशा आते हैं। ठीक है, क्लियर? तो ये रहेगा। चलिए आगे चलते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज थी, उस इंपॉर्टेंट चीज को देख लेना है क्या है ये, इंपॉर्टेंट है, 12 से 35 पार्ट 3 में इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर लेना। अब जब भी हम बात करते हैं तो हमारे संविधान की अगर बात करें, in this regard the framers of constitution derived inspiration from the constitution of USA, that is bill of right. America से हमने Fundamental Rights को अडोप्ट किया, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लेना, इसको भी हाईलाइट कर लेना आप, क्योंकि आपसे कई बार सोर्स पूछा जाता है एग्जाम में कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट के लिए कौन सा सोर्स हमने कहां से लिया। फॉर एग्जाम्पल वो पार्लियामेंट्री सिस्टम का सोर्स पूछेंगे तो आपको वहां पर लिखना है ब्रिटिशर्स, है ना, ब्रिटिश ऐसे ही आपसे पूछेंगे डीपीएसपी आयरलैंड, ऐसे आपसे Fundamental Rights के लिए भी दे जाएंगे कि Fundamental Rights हमने कौन सी कंट्री से अडोप्ट किए या कहां से हमने इंस्पायर हुए, उनसे इंस्पिरेशन लेकर के Fundamental Rights को ऐड किया, तो यूएसए से हमने इसको किया, ठीक है। और ये जो पार्ट 3 है इसको मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया कहा जाता है राइट्स का, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अगर आप पूछोगे मेरे से, most important part of Indian constitution, तो वो पार्ट नंबर 3 है Fundamental Rights. Without Fundamental Rights आप लोगों के पास कुछ भी फ्रीडम इक्वालिटी नहीं रहेगी, ये ध्यान रखना। It contains a very long and comprehensive list of justiciable fundamental rights, न्यायोचित मूल अधिकार, इसको समझिए। इसका मतलब यह है कि ना केवल आपको Fundamental Rights कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोवाइड किए हैं, बल्कि उनको प्रोवाइड करने के साथ-साथ ये गारंटी भी दी है कि अगर आपके Fundamental Rights उसका वायलेशन होगा तो आप कोर्ट में जा सकते हैं, कोर्ट में जाकर के जस्टिस की डिमांड कर सकते हैं। आपके Fundamental Rights जो सस्पेंड कर दिए गए या वॉयलेट हुए उनको दोबारा से रिज्यूम करवाने की भी गारंटी दी गई है। जैसे आप मोबाइल फोन लेते हैं, आप एक मार्केट में मोबाइल फोन खरीदने जाते हैं, आप एक चाइनीज फोन खरीदते हैं, ठीक है, मेड इन चाइना टाइप का, लोकल टाइप का कोई फोन। आप देखेंगे कि जो आपका जो सेलर, सेलर जो होता है ना, जो बेचने वाला होता है, वो उसके ऊपर आपको कोई ज्यादा लंबी अच्छी गारंटी नहीं देता है, ठीक है। वो कहता है भाई ले जाओ, बाई कर लो, अभी चला करके देख लो, बाद में खराब हुआ तो हमारी कोई गारंटी नहीं है। चाइनीज प्रोडक्ट्स के बारे में ऐसा होता है। आप वो ले लेते हैं, अब वो खराब हो जाता है तो फिर उसके बाद आपको वो फेंकना ही पड़ता है या अपने खुद के एक्सपेंस पर उसको रिपेयर करवाना पड़ता है। आप दोबारा से जाकर के उस दुकानदार से, उस शॉपकीपर से नई चीज की डिमांड नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ आप देखोगे जो फंडामेंट, Fundamental Rights हैं इंडिया के, वो एक ऐसे मोबाइल फोन की जैसे हैं, एक ऐसे कंपनी के जैसे हैं जो आपको ऑथेंटिसिटी प्रदान करती है, प्रोवाइड करती है। जैसे आप अलग-अलग कंपनी देखोगे, एप्पल आप देखोगे, और भी बहुत सारी, जैसे नोकिया के फोन होते थे, आप लैपटॉप देखोगे जैसे लेनोवो, इस तरीके के लैपटॉप्स आ गए। तो कंपनीज उनके साथ कुछ गारंटी प्रोवाइड करती है, गारंटी और वारंटी दोनों प्रोवाइड करती हैं कि भैया आप ये मोबाइल ले रहे हो हमसे, ये गाड़ी ले रहे हो, ये लैपटॉप ले रहे हो, बाई कर रहे हो, तो आपको 2 ईयर, 3 ईयर, 5 ईयर तक हम पूरी प्रॉपर गारंटी देते हैं। आपके फोन में, लैपटॉप में कोई भी टेक्निकल इशू आएगा तो आप बस हमारे पास लेकर के आइए, डिमांड कीजिए कि देखो ये वारंटी पीरियड में, गारंटी पीरियड में है और हम आपको रिपेयर करके देंगे या एक्सचेंज करके देंगे, नया करके देंगे। तो हमारे Fundamental Rights सेम वैसे ही हैं। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आपको जो राइट्स देता है ना, उन राइट्स को वॉयलेशन को रोकने के लिए भी प्रोविजन करता है, उनको रिज्यूम कराने के लिए भी प्रोविजन करता है, ठीक है। क्योंकि अगर जस्टिसिएबल नहीं होगा तो हमारे Fundamental Rights का कोई मतलब नहीं बनता है। आर्ट इसके लिए दो जगह पर काम करते हैं, दो आर्टिकल हैं। सुप्रीम कोर्ट जो है वो आर्टिकल 32 से और हाई कोर्ट जो है वो आर्टिकल 226 से। ये दोनों आर्टिकल्स जो है ना इंडिया में Fundamental Rights को सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, जस्टिसिएबल बनाते हैं। अगर गवर्नमेंट ने कोई एक्ट बनाया या गवर्नमेंट ने कोई पॉलिसी बनाई और वो एक्ट वो पॉलिसी किसी आपके फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन करती है तो आप कोर्ट में जा सकते हैं, सीधा जाकर के कोर्ट में जाकर के डिमांड कर सकते हैं कि देखिए भैया ये फॉर एग्जाम्पल अगर एक एक्ट एक रूल बना दिया जाए कि ऑल इंडिया सर्विसेज यानी कि आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, उनके अंदर केवल ओनली एक ही रिलीजन के लोगों को हम लेंगे। फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं कि केवल सिख लोग ही हैं जो आईएएस आईपीएस बन सकते हैं, बाकी वो नहीं, तो आपके Fundamental Rights का वॉयलेशन हो गया। Article 15 right to equality, article 16 right to equality, बहुत सारे आर्टिकल्स का वॉयलेशन हो जाता है। तो ऐसे में आप कोर्ट में जाकर के डिमांड कर सकते हैं। अब कोर्ट जा, जाओगे तो कोर्ट देखेगा कि यार ये तो बिल्कुल सही बात है, आपके Fundamental Rights का वॉयलेशन है इस तरीके का प्रोविजन, तो वो आर्टिकल 32 का यूज करते हुए सुप्रीम कोर्ट उसको नल एंड वॉइड कर देगा और बोलेगा कि all India services are open for all the religions in India, all the citizens of India, सभी सिटीजन्स के लिए ओपन रहेगा। तो जस्टिसिएबल का मतलब यही है, सिंपल सा है कि आप डिमांड कर सकते हैं, मांग कर सकते हैं कि हमारे अधिकार हमें वापस दिलाओ। तो ये है, इसीलिए इसको जस्टिसिएबल कहा जाता है। अब यहां पर आपको दो चीजें समझनी है। हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में तीन चीजें हैं जो बहुत मेजरली इंपैक्ट करती हैं सबको। एक होता है जिसको हम बोलते हैं Fundamental Rights, ठीक है, दूसरा है डीपीएसपी और तीसरा है फंडामेंटल ड्यूटीज, ठीक है। तो जब हम जस्टिसिएबल की बात करते हैं ना, तो Fundamental Rights जो हैं वो जस्टिसिएबल हैं, बाकी कोई भी जस्टिसिएबल नहीं है, ठीक है। ये, ये जस्टिसिएबल है और ये नॉन जस्टिसिएबल है, नॉन जस्टिसिएबल है। नॉन जस्टिसिएबल मतलब कि इनके वॉयलेशन पर आप कोर्ट में डिमांड नहीं कर सकते, ठीक। इसीलिए Fundamental Rights को हम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं, बहुत ज्यादा वैल्यू हम Fundamental Rights को हमेशा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोवाइड करते हैं। चलिए अगली चीज पर चलते हैं। In fact the fundamental rights in our constitution are more elaborate than those found in the constitution of any other country in the world, including the USA.
और ये हमारे Fundamental Rights का बहुत बड़ा फीचर है कि जो फादर ऑफ Fundamental Rights निकल करके आता है, जो अपने आप को बोलते हैं ना कि I am the father of fundamental rights, America, USA, United States of America, father of fundamental rights ना, सारे राइट्स, क्योंकि बेसिकली जो मेन मेन राइट्स है वो उनके कॉन्स्टिट्यूशन में थे, तो वहीं से ही लोग इंस्पायर होकर के अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन में डाले। हमारे Fundamental Rights उनसे भी ज्यादा बहुत अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किए हुए हैं और उनसे भी ज्यादा बेटर फैसिलिटीज जो हैं हमारे सिटीजन्स को प्रोवाइड करते हैं। प्रॉब्लम बस एक आती है कि उनके सिटीजन्स का मैच्योरिटी का लेवल बड़ा हाई है। हमारे जो हम इंडियन सिटीजन है, हमारे मैच्योरिटी, हमारी अवेयरनेस का लेवल जो है ना वो हाई नहीं है। हम लोएस्ट लेवल पर हैं अभी भी अवेयरनेस के मामले में, मैच्योरिटी के मामले में, पॉलिटिकल मैच्योरिटी के मामले में। और अब आप कहोगे कि सर उनसे अच्छा कैसे है, तो आप एक चीज समझिएगा, हम बात कर लेते हैं और एक यूएसए की भी बात कर लेता हूं। दो राइट्स के बारे में मैं बात करता हूं आपको। अगर हम बात करते हैं ना राइट टू इक्वालिटी, ठीक है, ये रहा राइट टू वोट, एक इसकी बात करेंगे और एक इक्वालिटी, इक्वालिटी, इन दोनों की बात करेंगे। एक एग्जांपल से समझाता हूं कि कैसे हमारे जो Fundamental Rights हैं वो इवन अमेरिका यूएसए से भी बड़े अच्छे तरीके से दिए गए थे। राइट टू इक्वालिटी का मतलब हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन बन करके तैयार हुआ और उसको हमने लागू किया, एनेक्टमेंट हुआ 1950 के अंदर, है ना, 26 जनवरी 1950, उसमें जब ये एनेक्ट हुआ है तो उस टाइम से हम इसको कंपेयर करेंगे अदर कंट्रीज के साथ। यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन जो अपने आप को फादर ऑफ Fundamental Rights बोलते हैं, उनमें राइट टू इक्वालिटी था ही नहीं। उन्होंने बोल रखा था कि राइट टू इक्वालिटी है, लेकिन वहां पर बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन होता था व्हाइट पीपल्स और कलर्ड के बीच में, ठीक है, व्हाइट वर्सेस कलर्ड। कलर्ड का मतलब जो काला या अलग चमड़ी के जिनका कलर है, स्किन का कलर जो व्हाइट के अदर देन व्हाइट जो है उनको कलर्ड में रखा जाता था। उनके पास राइट्स नहीं थे, ठीक है, किसी भी तरीके का राइट नहीं था। अगर आप बात करें तो वो वोट नहीं डाल सकते थे, राइट टू वोट नहीं था, प्रॉपर्टी बाई नहीं कर सकते थे, उनकी कॉलोनीज अलग होती थी, बस ट्रेन आप देखोगे उन सब में इनके लिए अलग से कोचेज होते थे या अलग ही बस इनके लिए बना दी जाती थी। अगर किसी बस के अंदर आप ट्रेवल कर रहे हैं और बस की जो सीट है उस सीट के ऊपर अगर कोई ब्लैक पीपल बैठा है, कलर्ड पीपल बैठा है, और वहां पर उसी टाइम कोई व्हाइट पीपल उस बस में चढ़ जाता है, कोई पर्सन व्हाइट पर्सन चढ़ जाता है सफेद रंग का, तो जो ब्लैक पर्सन है उसको वो सीट वैकेट करनी पड़ती थी, छोड़ देनी पड़ती थी, ताकि वो जो सफेद रंग का है वो वहां पर बैठ जाए, गोरा जो है वो वहां पर बैठ जाए। हर मामले में डिस्क्रिमिनेशन होता था। फिर आप लेकिन अगर हमारा इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन देखिए, first day, right from the first day, 26 Jan 1950 हमने क्या दिया? Right to equality, article 14 to 18, all Indian citizens are equal, no discrimination on the basis of caste, gender, race, religion, किसी के बेस पर नहीं, इक्वल राइट सभी को, चाहे आप किसी रिलीजन के हो, किसी कलर के हो, किसी लैंग्वेज को, इक्वल राइट्स। इवन यूएसए के अंदर भी जो ये कलर्ड पीपल्स हैं, इनको 1960s के बाद, 1960s, ठीक है, इसके अंदर जाकर के राइट मिले जब वहां पर सिविल वार चली। एनसीईआरटी पॉलिटी की एनसीईआरटी में आपको मैं एक स्टोरी सुनाऊंगा, वहां से अमेरिका की सिविल वार का बहुत बड़ा एक इशू उसमें दिया हुआ है। तो वहां पर उसके बाद इनको दिया राइट्स, ठीक है। और हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन ने फर्स्ट डे से, पहले डे से ही इस तरीके के राइट्स दिए। तो ये प्रूव करता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने पूरे वर्ल्ड की कोई भी कंट्री हो, कितनी भी अपने आप को सुपर पावर बोलते हो, उन सबसे बढ़िया बेस्ट पॉसिबल राइट्स हमने हमारे सिटीजन्स को प्रोवाइड किए। आजकल बहुत सारे लोग ये बोलते हैं ना कि काफी सारे आवाज उठाते हैं इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट कि यार राइट ही नहीं है, हमारे पास तो फ्रीडम नहीं है, we don't have the choice, है ना, Indian constitution is so boring, so bad, है ना, we want to go USA, we want to go Canada. भाई तुम वहां पर जाना तो चाहते हो, तुम उनसे इंस्पायर जरूर हो, लेकिन ध्यान रखना कि हमारे जितने Fundamental Rights है ना, जितने भी, उतने Fundamental Rights अगर हम साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन को छोड़ दे तो और कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं प्रोवाइड करता है। इतना क्लियरली चीजें नहीं दी जाती हैं। आप वहां पर जाकर के रहोगे तो आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन होगा, ठीक है। यूएसए वर्सेस अदर्स, एशियन, आपको बोला जाएगा एशियन, आप वहां की CITIZENSHIP भी ले लोगे तो भी आपको कहेगा you are bloody black Asian people, है ना, आ जाते हैं पता नहीं कहां कहां से यूएसए में काम करने के लिए। तो डिस्क्रिमिनेशन वहां पर है, <clears throat> आज भी है, ठीक। तो इक्वालिटी का राइट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया, उनसे अच्छा। राइट टू वोट, आप देखोगे ये Fundamental Right नहीं है, लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट तो है ही। उसमें आप देखते हैं कि हमारे कंट्री में आप बिना रिलीजन, कास्ट, रेस, जेंडर, किसी भी तरीके के डिस्क्रिमिनेशन के बिना आप वोट डाल सकते हैं, ठीक है। आपको इंडिया का सिटीजन होना चाहिए बस। लेकिन अमेरिका और ब्रिटेन, यूएसए और ब्रिटेन, अगर हम बात कर लें यूएसए, ठीक है, प्लस में ब्रिटेन, जो अपने आप को father of parliamentary democracy, father of fundamental rights declare करते हैं, बुक्स में लिखा रहता है इनके बारे में इस तरीके से, father of, father of, father of. इन्होंने विमेन्स को वोटिंग का राइट नहीं दिया था। नाइन फर्स्ट वर्ल्ड वार के एंड होने तक ना तो ब्रिटेन में ना ही यूएसए में वुमेन्स को वोटिंग के राइट थे, थे ही नहीं। वो तो उसके बाद जब फर्स्ट वर्ल्ड वार में जब वुमेन्स ने अपना पावर दिखाई, अपनी वर्किंग कैपेसिटी शोकेस की और उन्हें रियलाइज हुआ कि वी आर इक्वल, हमें भी सेम पावर है मेंस के, तो जितनी, तो उन्होंने एक, एक आंदोलन स्टार्ट किया। उसके बाद उनको राइट्स मिले। नाइनटीन ट्वेंटीज में जाकर के अमेरिका और ब्रिटेन ने उनको वोटिंग के राइट दिए। इंडिया में कब है? फर्स्ट डे, जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ, फर्स्ट डे से सभी को इक्वल राइट्स। ठीक है, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो प्रूव करते हैं कि हमारी कंट्री में दूसरी कंट्री से, चाहे वो यूएस से हो, उनसे ज्यादा बेटर वे में हमारे पास आर्टिकल हैं और मोर इलेबोरेटेड हैं। ये यहां का मेंस का क्वेश्चन बन गया आपका। ठीक है, इसको समझिए, मैंने इसको एक्सप्लेन इसलिए किया क्योंकि यहां से आपका मेंस का क्वेश्चन आ जाएगा। ठीक है, और मेंस का क्वेश्चन किस तरीके से आएगा समझिए, इसी लाइन को एज इट इज दे दिया जाएगा, एक स्टेटमेंट दी जाएगी, इस तरीके से स्टेटमेंट आपको दे दिया जाएगा कि fundamental rights in our constitution are more elaborated and better than those found in the constitution of any other country in the world. इस तरीके से करके इसको कंप्लीट कर दिया जाएगा, फुल स्टॉप लगा करके। और फिर आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा, कहा जाएगा क्रिटिकली इवेलुएट या do you agree with this statement, है ना, क्रिटिकली इवेलुएट, आलोचनात्मक मूल्यांकन प्रस्तुत करें। इस तरीके से चीजें हैं वो आपको यहां से पूछ लिया जाएगा, इस तरीके से क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। तो आपको बेसिकली यही बताना पड़ेगा कि right from the starting of our constitution we have provided more और better and equal rights for Indian citizens other than all the countries. और उसमें आप राइट टू वोट, है ना, equality, coloured peoples, white people, उनका डिस्क्रिमिनेशन, विमेन्स के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हुआ, उन सबको लिख दीजिए, अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दीजिए, बहुत अच्छे से आंसर आप वहां पर कर देंगे। ठीक है, आ, दोस्त थोड़ा सा इंग्लिश में यहां पर नहीं हो पाएगा, प्रॉब्लम ये है कि this is bilingual channel. Bilingual channel meaning कि content I have to read the content in English and I have to explain it in Hindi only. This is मतलब not a proper English channel, है ना। प्रॉपर इंग्लिश चैनल में आपको इंग्लिश, ओनली इंग्लिश में ही आपको क्लासेस अवेलेबल होंगी। ये बाइलिंगुअल चैनल है, तो बाइलिंगुअल चैनल का मतलब यही है कि थोड़ा सा हम इंग्लिश वर्ड्स यूज कर सकते हैं, लेकिन मोड ऑफ टीचिंग जो है वो hindi में ही थोड़ा सा रखना पड़ता है। तो ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जिसलिए हम कंप्लीट इसको इंग्लिश में नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन टोटल कंप्लीट इंग्लिश के लिए भी Unacademy के चैनल्स हैं, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं, Unacademy का सब्सक्रिप्शन भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर कंप्लीट इंग्लिश की क्लासेस भी अलग से सेपरेटली टीचर्स जो हैं वो अवेलेबल कराते हैं, ठीक है। तो ये रहा। अब इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं, the fundamental rights are guaranteed by the constitution to all persons without any discrimination. ये मैंने आपको बता दिया, गारंटी कोई बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के।
ठीक है। They uphold the equality of all individuals, the dignity of the individuals, the larger public interest and unity of the nation. समानता, सम्मान, राष्ट्रहित, एकता, इसके लिए समाहित किए गए हैं। ये जरूरी थे इंडिया की यूनिटी, इंटीग्रिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे। इस लाइन का, इस पूरी लाइन का मीनिंग आपको मैं समझाता हूं कैसे है। आपसे यहां से भी एक मेंस का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि fundamental rights are necessary for Indian integrity, comment. इस तरीके से क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा। फिर आपको बताना पड़ेगा ना कि कैसे इंडियन यूनिटी, इंडियन इंटीग्रिटी के लिए कैसे नेसेसरी है। तो इसके अंदर आपको सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी के लिए जाना पड़ेगा। सिक्स्थ क्लास की जो एनसीईआरटी है पॉलिटी की, इसको पढ़ना होगा। इसका फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर जो है डाइवर्सिटी, विविधता, उसको आपको समझना पड़ेगा पहले। एनसीईआरटीज भी मैं आपको करवाऊंगा। तो इंडिया, अगर हम बात करते हैं बिफोर इंडिपेंडेंस, देखो ये डिबेट है, ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता रहा हूं, ऑप्शनल और जीएस और एसए, इनका जो मेंस का एरिया है ना, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको यहां पर चीजें समझा रहा हूं। बहुत ईजी है, आप तो पढ़ करके इसको फास्ट फॉरवर्ड निकल जाएंगे, लेकिन मेन चीज है कि यहां से क्वेश्चंस जो है ना वो डायरेक्ट आते हैं, इन्हीं स्टेटमेंट से, इन्हीं लाइन से सीधा सीधा सवाल आ जाता है। तो आपको वो टैकल करना आना चाहिए, आपको आंसर देना आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि उसमें आपको क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डालने हैं, क्या-क्या चीजें उसमें आपको एक्सप्लेन करनी है। ठीक है, तो सिंपल सी चीज है कि आपको बताना है इस चीज को लेकर के कि इंडिया की इंटीग्रिटी है ना, जब हम बात कर रहे हैं डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल, इक्वालिटी है ना, और यूनिटी ऑफ नेशन, ये सब कैसे डिसाइड करते हैं। तो पता नहीं कि इंडिया में, India is a country of diversities है ना, we have all the religions available in world, present in world, वो हमारी कंट्री में है, है ना। अलग अलग कास्ट सिस्टम है, आप देखोगे हर जेंडर के पर्सन यहाँ पर हैं इंडिया में, लैंग्वेज अलग अलग है, different type of language, different type of culture, different type of geographical condition, उसके कारण भी आपके अलग अलग टाइप की डाइवर्सिटी मिलेगा, है ना। अलग अलग रेस के पर्सन है, नस्ल के भी लोग हैं। तो ऐसे में इन सबको हम एक जैसा कैसे रख सके? अगर इतनी ज्यादा डाइवर्सिटी होती है किसी भी कंट्री में तो चांसेस क्या रहते हैं कि वो अपने अलग स्टेट, अपने अलग कंट्री की डिमांड करेंगे। जैसे पाकिस्तान टू नेशन थ्योरी के बेस पर अलग हो गया, ठीक है। जैसे बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हो गया लैंग्वेज के बेसिस पर, बांग्ला भाषा को लेकर के। तो इंडिया के अंदर तो बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है, तो अगर ऐसे में इंडिया के तो बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगी कि इंडिया में तो हर अलग-अलग एरिया जो है सेपरेट होने की डिमांड करे, सेपरेट कंट्री बनाने की मांग करे। तो उसको रोकने का तरीका क्या था कि इंडिया को कैसे यूनिटी में रखा जाए? सिंपल सा तरीका था कि सबको इक्वल राइट्स दे दिए जाए, बराबर अधिकार। तो हमारे Fundamental Rights हमने ऐसे प्रोवाइड किए कि सबको इक्वल राइट्स दे दिए, बराबर राइट्स। अब किसी को ये लगता ही नहीं कि भाई हम इस रिलीजन के हैं, इस कास्ट के हैं, उन सबसे भी ऊपर उठ करके उनसे भी एक लार्जर लेवल पर हम अपने आप को एज ए इंडियन समझते हैं। हर कोई, हमारी जितनी भी गवर्नमेंट हैं या हमारे जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं वो सबको Indian as a Indian treat करती हैं। कुछ जो डिप्रेस्ड क्लासेस थे जिनके साथ किसी ना किसी तरीके से कोई डिस्क्रिमिनेशन पास्ट में हुआ, उनको हमने कुछ स्पेशल प्रोविजन कर दिए, लाइक रिजर्वेशन उनको दे दिया, ठीक है, फ्रीडम दे दिया हमने सभी को, फ्रीडम दे दिया कि जाओ अपनी मर्जी से जैसे रहना है रहो, कोई चिंता की बात नहीं, कोई तुम्हारे साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा, मेजोरिटी माइनॉरिटी के ऊपर कोई किसी तरीके के रिस्ट्रिक्शंस इंपोज नहीं करेगी, किसी भी तरीके से डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। All Indians are equal, all Indians have right to freedom, liberty, है ना, रिलीजन की लिबर्टी, फ्रीडम दे दिया आपको, किसी भी रिलीजन को एक्सेप्ट करो, मानो, कहीं पर भी बिजनेस करो, कोई भी जाकर के एस्टेब्लिश हो जाओ, कहीं पर भी ट्रेवल करो, है ना, कोई भी काम करो। तो जब ये सारी चीजें आपको मिल गई तो आप क्यों डिमांड करोगे सेपरेट कंट्री की? सेपरेट कंट्री, सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज इसलिए होती है ना कि उनको लगता है कि यार हमारे पास राइट्स नहीं है, हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है, हमें सेकंड लेवल ऑफ CITIZENSHIP जो है मान्यता दी जाती है। जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश के मामले में था, जो वेस्टर्न पाकिस्तान था वो eastern Pakistan, eastern Pakistan which is now Bangladesh, तो उसके साथ वो इस तरीके से ट्रीटमेंट करता था, है ना, तो वो अलग हो गया, सेपरेट हो गया उनसे, पाकिस्तान से बांग्लादेश बन गया। लेकिन हमारे इंडिया में तो हम किसी को इस तरीके से दोयम दर्जे का नागरिक, second tier of CITIZENSHip citizen हम मानते ही नहीं, सबको इक्वल राइट्स। तो ऐसे में सब में एक फीलिंग, एक सेंस जरूर रहती है अंदर से कि yes we are Indians, we all have equal rights, हर मामले में, हर जगह पर देखो किसी भी तरीके से कुछ स्पेशल प्रोविजंस भी हैं। तो इंडिया की यूनिटी और इंडिया की इंटीग्रिटी उसको बनाए रखने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर, ठीक है, clear. The fundamental rights are meant for are meant from for promoting the ideal of political democracy, राजनीतिक लोकतंत्र। अब ये चीज समझना है आपसे प्री के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है इसको अपने हाईलाइट कर लेना, क्योंकि आपसे कई बार क्वेश्चन आ जाता है प्रीलिम्स के अंदर ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यूज में कि आ, नेचर ऑफ Fundamental Rights क्या है, किस तरीके के राइट्स हैं, फिर आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे सोशल राइट्स, फिर दूसरा दिया जाएगा आपको, अ, इकोनॉमिक राइट्स, थर्ड दे दिया जाएगा सोशल इकोनॉमिक राइट्स, फोर्थ आपको दे दिया जाएगा पॉलिटिकल राइट्स, एक और भी अगर होगा तो दे देंगे सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल राइट्स, इस तरीके से आपको दे दिया जाएगा। या डेमोक्रेसी भी देंगे तो social democracy, economic, socio economic democracy, ठीक है, या पॉलिटिकल डेमोक्रेसी। तो ये ध्यान रखना है कि हमारे Fundamental Rights जो है ना, अगर हम बात करें पार्ट 3 जो इसमें की Fundamental Rights हैं, ये पॉलिटिकल डेमोक्रेसी देते हैं, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी। और अगर हम बात करें पार्ट 4 की, पार्ट 4 जिसमें आपके पास डीपीएसपी है, ये हमारा socio economic, socio economic rights हैं, ठीक। तो जो Fundamental Rights हैं वो बेसिकली पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को आगे प्रमोट करते हैं, पॉलिटिकल राइट्स हैं, सोशल और इकोनॉमिक राइट्स जो हैं वो आपको डीपीएसपी में प्रोवाइड किए जाते हैं। इसको समझते हुए चलना है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। They prevent the establishment of an authoritarian and despotic rule in the country and protect the liberties and freedoms of the people against the invasion by the state. ठीक है, देश में कानून व्यवस्था बनाए रखने, किसी को भी तानाशाह होने से रोकने, अथॉरिटेरियन स्टेट, ठीक है, यानी कि जिसमें आपके पास नागरिकों को, सिटीजन्स को कोई राइट ही ना दिया जाए, स्टेट के पास सारी की सारी पावर हो जाए, full power to the state, वही हर चीज को डिसाइड करे, आप किसी भी मामले में आप उनके अगेंस्ट वॉइस रेस नहीं कर पाए। जैसे कि आप देखेंगे पाकिस्तान में जब मार्शल सैन्य, जब वो डिक्टेटरशिप आती है, है ना, जब मिलिट्री रूल वहां पर रहता है, मैक्सिमम टाइम पाकिस्तान उसी में रहा। जैसे फॉर्मर यूएसएसआर था वहां पर, अभी करंट में चाइना में आप देखोगे, नॉर्थ कोरिया आप देखोगे, तो डिक्टेटर टाइप के, अथॉरिटेरियन टाइप के स्टेट्स जो हैं वो होते हैं। तो वो सिटीजन्स को किसी भी तरीके से human, as a human treatment नहीं प्रोवाइड देते हैं, है ना, किसी ना किसी तरीके से उनको अपने से लेसर स्टेटस देते हैं और उनके ऊपर अपने रूल्स रेगुलेशन को जबरदस्ती इंपोज करते हैं, ठीक है, उनसे कंसेंट नहीं लेते, उनसे पूछते नहीं है। तो इंडिया में जो है ना Fundamental Rights है, तो Fundamental Rights आपको इस तरीके की सिचुएशन से बचा लेते हैं, क्योंकि ये राइट्स जो है आपको स्टेट के अगेंस्ट भी प्रोवाइड होते हैं, इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी प्रोवाइड होते हैं, ठीक है। नॉर्थ कोरिया में आप जाओगे तो फंडामेंटल राइट का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, इसीलिए वहां पर जितने भी सिटीजन है नॉर्थ कोरिया के, वो बेचारे गवर्नमेंट के अगेंस्ट वॉइस रेज नहीं कर सकते, बोल ही नहीं सकते।
गवर्नमेंट किसी भी तरीके से उनके साथ ट्रीटमेंट करे, आप उनके अगेंस्ट नहीं बोल सकते। कितनी भी ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट हो, कितनी भी ज्यादा पॉवर्टी हो, people don't have right to protest against the state. अगर आपने गलती से बोल भी दिया किम जोंग के साथ अगेंस्ट, तो आपकी पूरी हिस्ट्री क्लियर कर दी जाती है, पता भी नहीं चलेगा कब। बोलना तो अलग बात, आप उनके सामने गर्दन यूं ऊपर कर उठा नहीं सकते, उनके नीचे झुका करके रहना पड़ेगा, ठीक है। आप वेस्टर्न सिविलाइजेशन की चीजों को वहां पर नहीं कर सकते, इंटरनेट पर बैन रहता है, है ना। जीन्स, इवन जीन्स पहनने पर भी आपके ऊपर कई बार वहां पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए जाते हैं। बहुत सारी चीजों में आपको रिस्ट्रिक्शंस वहां पर देखने को मिलते हैं। तो रीजन क्या है? क्योंकि Fundamental Rights नहीं है वहां पर, तो इसलिए स्टेट क्या हो गया, अथॉरिटेरियन हो गया, ज्यादा पावरफुल हो गया। सिटीजन्स क्या हो गए, लेस पावरफुल, उनके पास कोई राइट ही नहीं। इंडिया में क्या है, Fundamental Rights है, जो स्टेट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस अपोज इंपोज करते हैं, लगाते हैं कि no you can't do this with citizens, with your citizens, है ना, आप ये चीज कर ही नहीं सकते। तो हमारे इंडिया का स्ट्रक्चर, जो हमारे इंडिया का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर रहता है वो डेमोक्रेसी में ही वो और ज्यादा इवोल्व करता रहता है, क्योंकि कोई भी पार्टी हो, कोई भी, चाहे कितनी भी मेजोरिटी, फुल मेजोरिटी उसको मिल जाए, इवन उसके बाद भी वो ऐसा कोई वर्क नहीं कर सकती जो, ऐसा कोई काम नहीं कर सकती जो सिटीजन्स के राइट्स को वॉयलेट करे, ठीक है, या उनको कम करे, डिस्क्रिमिनेशन करे। तो ये यहां पर है, सुरक्षा देते हैं नागरिकों को, एकदम आजादी यहां पर देते हैं। They operate as limitations on the tyranny of executive and arbitrary laws of the legislature. Same वही चीज कि एग्जीक्यूटिव तानाशाह ना हो जाए, उसके अगेंस्ट ये करते हैं, ठीक है। पार्लियामेंट कोई ऐसा लॉ ना बना दे जो डिस्क्रिमिनेशन करे, आर्बिट्रेरी, अथॉरिटेटिव, तानाशाही, है ना। फॉर एग्जाम्पल कि कोई गवर्नमेंट बनी इंडिया में और वो फुल मेजोरिटी के साथ गवर्नमेंट बन गई, अब वो गवर्नमेंट चाहती है कि भाई हम तो परमानेंट रहें नेक्स्ट थर्टी इयर्स तक, फोर्टी इयर्स तक, और बाकी जितनी भी पार्टीज हैं उन सबको खत्म कर दिया जाए, अबोलिश कर दिया जाए, केवल एक ही पीएम रहें और वो पीएम जब तक उनकी डेथ नहीं हो जाती तब तक वो रहें। पार्लियामेंट के पास पावर है ना एक्ट्स बनाने की, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की। तो अगर वो चाहती है इस तरीके की, उसकी अंदर की दिली इच्छा है, ठीक है, उसकी आकांक्षा है, इच्छा है, वो इस तरीके से चीजें करना चाहती है, तो वो नहीं कर सकती है। क्यों? क्योंकि Fundamental Rights आर देयर। अगर वो इस तरीके की कोई भी चीज करने को ले जाएगी तो कोर्ट है हमारे पास, है ना, लोग हैं हमारे पास, हमारा सुप्रीम कोर्ट उसको नल एंड वॉइड घोषित कर देगा। सिटीजन्स जो हैं उनके पास राइट्स हैं, बहुत सारे राइट्स हैं, राइट टू फ्रीडम, ठीक है, और भी सारे right to equality, right to elect, तो वो रोड पर आ जाएंगे, प्रोटेस्ट कर देंगे, गवर्नमेंट और इसका एक बहुत बड़ा क्लासिक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं 1975 का। 1975 में क्या हुआ, इंडिया में नेशनल इमरजेंसी एप्लीकेबल की गई, आ, लागू की गई, एनेक्ट हुई, ठीक। और वो किसके, उसको हम बोल सकते हैं टेरनी ऑफ एग्जीक्यूटिव कह सकते हैं। इंदिरा गांधी ने विदाउट एनी किसी के कंसेंट से अपनी पावर को सेफ गार्ड करने के लिए, अपनी पावर को इंक्रीज करने के लिए, अपने स्टेटस को बढ़ाने के लिए, अपनी गवर्नमेंट को बचाने के लिए और लॉन्ग टर्म पीरियड तक अपना शासन चलाए रखने के लिए इंडिया में इंटरनल बेसिस पर इमरजेंसी एप्लीकेबल की लगाई, ठीक है। क्या रिजल्ट रहा उसके बाद, उन्होंने उसमें 1975 में फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट किया, ठीक। तो ऐसे में क्या हुआ उसके बाद, जब ये नेशनल इमरजेंसी खत्म हुई तो लोगों ने इनको वोट ही नहीं दिया, इनकी सरकार गिर गई। 1977 में इंडिया में फर्स्ट नॉन कांग्रेसी गवर्नमेंट सेंटर के लेवल पर आई, जनता पार्टी की गवर्नमेंट आई। और इस टाइम पीरियड में लोगों ने बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट किया गवर्नमेंट के अगेंस्ट, इंदिरा के अगेंस्ट, ठीक। Fundamental Rights का इन्होंने वायलेशन कर दिया था, इसलिए उनकी गवर्नमेंट गिरी। मेन चीज यही थी कि इस ड्यूरेशन में इन्होंने लोगों के Fundamental Rights को बहुत क्रुएलिटी के साथ उनको सस्पेंड किया था, है ना। जैसे कि नसबंदी कर देना पकड़ करके, लोगों को बिना विदाउट एनी रीजन पकड़ करके जेल में आ, डाल देना, अरेस्ट कर लेना, जो भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट वो इस रेस करे उसको जेल में डाल देना। इंडिया की सारी जेल, सारे के सारे जितने भी जेल्स थी वो सभी जेल्स फुल हो गई थी, उसमें पैर रखने की जगह नहीं थी। इस तरीके की चीज करी अगेंस्ट द Fundamental Rights, उसका क्या निकला, उसका रिजल्ट क्या निकला कि गवर्नमेंट गिर गई। वो जो चाह रहे थे कि लंबे टाइम तक करे शासन, नहीं कर पाए, ठीक है। तो बेसिकली इस तरीके की चीजें, फिर उसके बाद हमारे कोर्ट ने भी चीजों को समझा, हमारे बाकी के जो पार्टीज आई थी उन्होंने भी इस चीज को समझा। तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ कॉन्स्टिट्यूशन में, और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट करके उसमें बहुत सारे प्रोविजंस ऐसे जोड़ दिए गए कि अब आप इस तरीके की इमरजेंसी लगाने की सिचुएशन में रहोगे ही नहीं। एक तरीके से कंप्लीटली खत्म कर दिया इस तरीके की इमरजेंसी लगाने के चीजों को। बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस जो हैं वो एड ऑन कर दिए गए। तो Fundamental Rights जो है ना वो मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा जरूरी है। उनके बिना आप देखोगे अगर ये नहीं रहेंगे तो तानाशाही हो जाएगी, कोई भी अपने आप को बहुत ज्यादा पावरफुल बना लेगा। In short they aim to at establishing a government of laws and not of man. कानून की सरकार, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ लॉ वो बनाने की बात करते हैं, ठीक है।
किसी एक पर्सन की सरकार नहीं होती है, ठीक, कानून की सरकार होती है। कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पर हम सभी लोगों के लिए वर्क करते हैं। कोई एक पर्सन की आइडेंटिटी, किसी एक पर्सन के, एक आदमी के, एक व्यक्ति के, उसकी आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग हम यहां पर वर्क नहीं करते हैं, उसके अकॉर्डिंग काम नहीं चलता है। ठीक है, ये चीज समझना है। अब अगली चीज की अगर हम बात करें तो the fundamental rights are named so because they are guaranteed and protect by the constitution which is the fundamental law of the land. Fundamental rights का नाम इसीलिए दिया गया क्योंकि इनके लिए कुछ गारंटी प्रोवाइड की गई है, और ये गारंटीज कहां प्रोवाइड की गई? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोवाइड की है। फंडामेंटल लॉ है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये सारी की सारी चीजें अगर हम बात करते हैं तो, ठीक है। तो फंडामेंटली अगर आप बात करें तो संविधान में दिया गया है, संविधान में सुरक्षा दिया गया है। मेन जो राइट्स है, मेन जो कानून है, मेन जो लॉ है इंडिया का, वो यही है। They are fundamental in the sense that they are most essential for the all round development, material, intellectual, moral and spiritual of the individuals. ठीक है, आपके ऑल राउंड डेवलपमेंट के लिए ये इंपॉर्टेंट है। अगर Fundamental Rights नहीं होंगे तो आप अपना डेवलपमेंट कर पाएंगे? आपको लगता है कि आप अपना डेवलपमेंट उस लेवल पर ले जा सकते हैं? अगर मान लेते हैं कि आपके पास राइट टू इक्वालिटी नहीं है तो आप क्या करेंगे? आपको जॉब नहीं मिलेगी, क्या आपका डेवलपमेंट होगा? नहीं होगा। आपके पास राइट टू फ्रीडम नहीं है, एक्सप्रेस करने का राइट नहीं है अपने थॉट्स, तो आपको एक्सप्रेस नहीं करने दिया जाएगा, तो as a person, as a individual भी आप ग्रो नहीं कर पाएंगे। आपको जॉब, आपका ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करने का राइट नहीं है, तो आप क्या अपने आप के डेवलपमेंट को देख पाएंगे? नहीं देख पाएंगे। आप अपने टैलेंट के साथ जस्टिस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, है ना। जैसे पहले होता था पुराने टाइम में कि अगर आप ब्राह्मण हैं तो ब्राह्मण ही बनेंगे, आप एजुकेशन या रिलीजियस जो कर्मकांड है वही कर पाएंगे। आप अगर क्षत्रिय हैं तो आप केवल वार कर सकेंगे, लड़ाई कर सकेंगे, लड़ाई झगड़ा कर सकेंगे, आप और काम नहीं कर सकते। अगर आप किसी ऐसी फैमिली में पैदा हो गए जो कुम्हार है, जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, है ना, जो आप देखते हैं ना क्ले, क्ले पोट्स जिसको आप बोलते हैं, इस तरीके की चीजें जो बनाते हैं, तो आप वही बन सकते थे। फिर चाहे आप में कैसा भी टैलेंट हो, आपका इंटरेस्ट हो कुछ भी करने का, आप नहीं कर सकते थे। आप में इंटरेस्ट हो कि आप डांसर बनना चाहते हैं, नहीं बन सकते थे। ठीक है, एज ए इंडिविजुअल भी आपका डेवलपमेंट नहीं होता है। लेकिन अब क्योंकि आपके पास Fundamental Rights हैं तो आप कुछ भी कर सकते हो। आप किसी कास्ट, रिलीजन एरिया, जेंडर, कहीं पर भी आपका जन्म हो कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका इंटरेस्ट मेन है कि आप क्या चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आप सिंगर बने, आप सिंगर बन गए। आप चाहते हैं कि आप ऑल इंडिया सर्विसेज के अंदर जाकर के काम करें, इंडिया की सोसाइटी की को सर्व करें, तो आप वो भी कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि ओलंपिक्स में जाकर के आप इंडिया के लिए मेडल लेकर के आए, तो आप स्पोर्ट्समैन, एथलीट भी बन सकते हैं। इन बेसिस पर आपके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस है ही नहीं, है ना। तो ऑल राउंड डेवलपमेंट, फिर चाहे वो आपका इंटेलेक्चुअल हो, फिजिकल हो, हर तरीके के मटेरियलिस्टिक हो, हर तरीके के डेवलपमेंट के लिए Fundamental Rights जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब भारत में अगर हम बात करते हैं तो एक बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज है, बहुत ही मजेदार चीज है। Fundamental Rights कितने हैं, जरा कमेंट बॉक्स में मेरे सारे दोस्त लिख करके बताइए कि इंडिया में currently how many fundamental rights we have. हमारे पास कितने Fundamental Rights थे? क्या जो अभी हमारे पास Fundamental Rights हैं वो स्टार्टिंग से इतने ही हैं या उनमें कुछ इंक्रीज हुआ या उनमें कुछ डिक्रीज हुआ? क्या उनमें कुछ इंक्रीज हुआ या उनमें कुछ डिक्रीज हुआ? तो देखिए ध्यान से समझिए, इंक्रीज और डिक्रीज दोनों ही होता रहा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, कुछ कुछ चीजें हुई हैं। ओरिजिनली जब हम हमारे पास वर्तमान की अगर हम बात करें, करंट में हम बात करें, तो हमारे पास 6 Fundamental Rights हैं, 6 मौलिक अधिकार हैं, ठीक है, 6 से ज्यादा नहीं है, 6 ही है मौलिक अधिकार। लेकिन जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था, ओरिजिनली जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था, तो हमारे पास 7 Fundamental Rights थे। मूल रूप से ध्यान रखें, यहां मूल रूप से कौन सा, right to equality article 14 to 18, right to freedom article 19 to 22, right against exploitation article 23 से 24, है ना, right to freedom of religion article 25 to 28, cultural and educational right 29 to 30, संपत्ति का अधिकार ये था पहले, ठीक है, आर्टिकल 31, और seventh right to constitutional remedies article 32। ये 7 Fundamental Rights हमारे पास ओरिजिनली थे, लेकिन बाद में क्या हुआ कि ये Fundamental Rights थोड़ा सा डिस्प्यूटेड था। राइट टू प्रॉपर्टी, ये पब्लिक के वेलफेयर के लिए, इंडिया के रेस्ट के लिए, डेवलपमेंट के लिए एक बहुत बड़ा रोड़ा या जिसको बोलते हैं ना बाधा, रिस्ट्रिक्शन बन गया था। तो इसको दूर करना जरूरी था, क्योंकि जब तक फंडामेंटल राइट रहेगा कोई, तब तक उसका वायलेशन नहीं कर सकते हैं कोई भी। वो राइट है, आपकी डिमांड करेंगे आप लोग जाकर कि भाई ये हमारा राइट है, हमें चाहिए। तो राइट टू प्रॉपर्टी के कारण इंडिया का डेवलपमेंट जो है ना वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होने लगा। रीजन क्या था समझिए, आप डेवलपमेंट कैसे करोगे, विकास कैसे करोगे?
डेवलपमेंट क्या करोगे, डेवलपमेंट के लिए आपको क्या बनाना चाहिए? आप कैसे मानते हैं कि कंट्री का डेवलपमेंट हो? तो कंट्री का डेवलपमेंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रोड बनाने पड़ेंगे, ठीक है, आपको ट्रेन, आपको ट्रैक या रेलवे ट्रैक, रेल ट्रैक्स ये बनाने पड़ेंगे, आपको एयरपोर्ट बनाने पड़ेंगे, ठीक है, आपको बंदरगाह पोर्ट बनाने पड़ेंगे, आपको इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश करनी पड़ेगी, आपको नदियां बन, नहर बनानी पड़ेगी, कैनल्स आपको बनानी पड़ेंगी, बहुत सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी, ब्रिज आपको बनाने पड़ेंगे। ये करोगे कैसे? ये सारी चीजें, इनका कंस्ट्रक्शन होगा कहां पर? किसी ना किसी प्रॉपर्टी पर होगा, जमीन पर होगा, लैंड पर होगा, है ना। अब मान लेते हैं कि किसी का उस लैंड के ऊपर किसी ने के खरीदा हुआ कब्जा है, कंट्रोल है, ठीक। अब मान लेते हैं कि एक प्रॉपर्टी, एक एरिया है और गवर्नमेंट चाहती है कि उस एरिया में हम डेवलपमेंट के लिए रोड कंस्ट्रक्ट करें ताकि कनेक्टिविटी अच्छी हो जाए, लोग बिजनेस कर पाए, जो किसान है, फार्मर्स है, वो अपनी सब्जियों को जल्दी से एक स्थान से, एक वन एरिया से दूसरे एरिया पर ले जाए। तो उसके लिए उनको जमीन चाहिए थी। अब वो जमीन जब भी गवर्नमेंट एक्वायर करने जाती, जब भी गवर्नमेंट किसी भी पर्सन की जमीन को एक्वायर करती, उससे लेने लगती, तो वो सारे कोर्ट में चले जाते, बोलते ये तो हमारा Fundamental Rights है, हम नहीं देंगे जब गवर्नमेंट को जमीन, सरकार तो हमारी जमीन जबरदस्ती छीन रही है। तो वो चले जाते कोर्ट में, Fundamental Right था, तो गवर्नमेंट को वो जमीन वो चीजें मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता था, बहुत प्रॉब्लम हो जाती थी, प्रॉब्लमेटिक हो गया था, डेवलपमेंट करना बड़ा प्रॉब्लमेटिक हो गया था। ये एक प्रॉब्लम यहां पर हुई, ठीक है। तो इन सब चीजों को दूर करने के लिए क्या किया गया, ये रियलाइज किया गया कि हमारा जो ये Fundamental Rights है इसमें इसको हटाने की जरूरत है, इसको रिमूव करने की जरूरत है। इसीलिए forty fourth amendment, however the right to property was deleted from the list of fundamental rights by the forty fourth amendment of 1978। ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। 1973 का जो केशवानंद भारती केस था, जिसमें हमने basic structure, doctrine of basic structure जहां से हमें मिला, तो उस केस में भी ये क्लियर कर दिया था कि राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट नहीं है। और फिर 1977 में जो जेपी गवर्नमेंट बनी, जनता पार्टी की गवर्नमेंट बनी, उन्होंने इंडिया के डेवलपमेंट, सोशल जस्टिस को ध्यान में रखते हुए फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट किया 1978 में, और उससे हमने राइट टू प्रॉपर्टी को Fundamental Rights के उससे हटा दिया, वो स्टेटस उससे हमने छीन लिया।
फिर उसको हमने लीगल राइट बना दिया, it made a legal right under article 300 A in part 12 of the constitution, कानूनी अधिकार बना दिया। राइट अभी भी आपके पास लीगल राइट है, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्लियरली मेंशन्ड है आर्टिकल 300 ए, दैट मीन वो अभी भी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, बट वो फंडामेंटल राइट नहीं है। ठीक है, देखो दो टाइप की चीजों को समझना है, फंडामेंटल राइट और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट। कॉन्स्टिट्यूशनल राइट का मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको किसी आर्टिकल के थ्रू आपको कोई राइट, कोई पावर, कोई स्पेशल प्रोविजन प्रोवाइड किए। फंडामेंटल का मतलब यह है कि वो ऐसे राइट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको प्रोवाइड किए जिनका वॉयलेशन नहीं कर सकते हैं। ठीक है, उनकी डिमांड, उनकी गारंटी है आपके पास, पूरा गारंटीड है। अगर उनका वॉयलेशन होता है तो आप कोर्ट में जाकर के रिज्यूम करवा सकते हो, उनकी डिमांड कर सकते हो। ठीक, और जो अदर देन फंडामेंटल राइट्स हैं उन सभी को हम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बोलते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं, उनकी आप डिमांड नहीं कर सकते कोर्ट में जाकर के। ठीक है, अगेंस्ट द स्टेट आप उसके जाकर के उसके आगे, अ, डिमांड या केस नहीं कर सकते। ये है। तो राइट टू प्रॉपर्टी अभी भी आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, आर्टिकल 300 ए में है, हम इसको लीगल राइट बोलते हैं, कानूनी अधिकार बोलते हैं। ठीक है, लेकिन फंडामेंटल राइट अब ये नहीं रहा, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेना। तो अभी करंट में केवल 6 फंडामेंटल राइट्स ही हैं, 7 नहीं है। ठीक है, इस चीज को देख लेना है। कई बार अगर हम बात करते हैं ना तो इंडिया के अंदर हम एनसीईआरटीज के ऊपर इतना ज्यादा फोकस क्यों करते हैं समझिएगा। मैं एक बार देख रहा था, मेरे कजिन है एक, और स्कूल में पढ़ते थे, शायद 10th में थे वो, ठीक है, 9th या 8th 9th या 10th में थे। अब जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं ना, तो प्राइवेट स्कूल पता नहीं किस तरीके से क्या वर्क करते हैं, मेरे को समझ में नहीं आता। वो रेफर करते हैं किसी प्राइवेट ऑथर की, कोई ऐसा ऑथर जो अलग से बुक उनकी रेफर की हो। एनसीईआरटीज को रेफर बहुत कम करते हैं। गवर्नमेंट स्कूल में जाओगे तो आपको एनसीईआरटी से स्टडी मिलेगी, लेकिन जब प्राइवेट स्कूल में देखोगे ना तो एनसीईआरटी को सेकेंडरी मानते हैं, प्राइमरी वो अदर ऑथर्स की बुक्स को रेफर करते हैं कि ये पढ़ो। और मैंने वहां पर देखा कि पॉलिटिकल साइंस के लिए एक स्कूल, एक बहुत अच्छा स्कूल था जयपुर के अंदर, और उन्होंने पॉलिटिकल साइंस की क्लास के लिए एनसीईआरटी की जगह किसी ऑथर की बुक रेफर कर रखी थी, और वही बुक सब बच्चों ने बाई कर रखी थी। और उसके अंदर 7 फंडामेंटल राइट लिखे हुए हैं अभी कि इंडिया में अभी 7 फंडामेंटल राइट है, ठीक है, कि फंडामेंटल राइट है, 7 फंडामेंटल राइट है। तो मेरे को लगा कि हो सकता है कि अपडेटेड ना हो, कुछ चीजें गड़बड़ हो। फिर मैंने उन, उस बुक को स्टडी किया, देखा तो उसमें 7th फंडामेंटल राइट क्या लिख रखा है, आर्टिकल 21 ए, राइट टू एजुकेशन।
ठीक है, एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट 2002 से जो दे रखा था उसको उसने उस कैटेगरी में लिख रखा है कि सातवां फंडामेंटल राइट है, है ना। तो ऐसे राइटर्स की बुक्स को पढ़ने से आपका करियर बर्बाद होने वाला है। और बच्चों के माइंड में यही हो रखा है, टीचर भी उसी रेफरेंस बुक से पढ़ा रहे हैं तो टीचर भी यही कह रहा है कि सेवन Fundamental Rights ये एक अलग सेपरेट राइट है ना। तो देखो किस तरीके से मजाक होता है। तो इसीलिए कभी भी एनसीईआरटी के other than NCERT school level पर बाकी बुक्स जो है ना इतनी काम की नहीं है, ऑथेंटिसिटी नहीं होती, ऑथेंटिकेट नहीं होती है, वो बस एकदम पर्सनल रिलेशंस या बिजनेस के तौर पर अर्निंग मनी का एक मनी अर्न करने का एक सोर्स होता है, ठीक है। तो ऐसे चीजों में नहीं जाना है, एनसीईआरटी ही ऑथेंटिक है, उसी को फोकस करना है। अदर देन एनसीईआरटी अगर आप स्कूल लेवल पर कोई और बुक्स पढ़ रहे हो तो बहुत अच्छे से चेक करना, क्योंकि उनमें बहुत सारे ऐसे एरियाज होते हैं जो बड़े डिस्प्यूटेड वो उसमें डाले रखते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, मूल अधिकारों की विशेषताएं देख लेते हैं। Fundamental Rights की हमारे पास विशेषताएं क्या है, फीचर्स क्या है, उन फीचर्स को देख लेते हैं। सबसे पहला, some of them are available only to the citizens while others are available to all persons, whether citizens, foreigners or legal persons like corporates and companies. हमारा Fundamental Rights में हमने कैटेगरी डिवाइड कर रखी है कि जो भी हमारे Fundamental Rights हैं वो सारे के सारे Fundamental Rights सभी लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे, कुछ केवल इंडियंस के लिए रहेंगे, कुछ केवल फॉरेनर्स के लिए रहेंगे। अगर हम बात करते हैं ओनली सिटीजन्स की बात करें तो कौन कौन से Fundamental Rights हैं जो केवल इंडियन सिटीजन्स के पास हैं? तो पांच Fundamental Rights हैं इसमें। अगर हम बात करें आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 19, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30, ठीक है, ये पांच fundamental rights only Indian citizens के पास हैं, इंडियन सिटीजन्स के अलावा और किसी के पास नहीं है, ठीक है, ये चीज समझना है। तो एक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो हमारे राइट्स है, Fundamental Rights, उसका स्पेशल फीचर ये है कि हमने हमारे सिटीजन्स को ज्यादा प्रायोरिटी दी है, है ना। Fundamental Rights का मतलब ये होगा कि ओनली हमारे सिटीजन्स को कुछ चीजों में प्रायोरिटाइज करना, उनको कुछ स्पेशल पावर्स देना, स्पेशल फीचर्स देना, स्पेशल फैसिलिटीज देना। तो ये वाले राइट्स जो हैं ये केवल इंडियन सिटीजन्स को है। इनके अलावा जितने भी Fundamental Rights हैं वो सबको मिलते हैं, फिर कोई भी आ जाए इंडिया के अंदर, कोई भी आए, कहीं से भी आए, सबको इक्वल राइट्स मिलते हैं इन पांच आर्टिकल्स को छोड़ करके। तो एक फीचर है, ठीक है, कि केवल इंडियंस के लिए अवेलेबल है, बढ़िया है, प्राउड करो कि हाँ देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने ये मेन मेन केवल हमें ही दिए। दूसरा, इसको भी समझना, they are not absolute but qualified, important है, ठीक है। The state can impose reasonable restrictions on them, however whether such restrictions are reasonable or not, it is to be decided by the courts.
Thus they strike a balance between the rights of individual and those of the society as a whole, between individual liberty and social control. Simple सा चीज है, समझिए। Fundamental Rights तो हैं आपके पास, लेकिन वो एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट मतलब अनलिमिटेड कि you can do anything on the name of fundamental rights. No, state have right to impose some restrictions on the basis of law and order, public health, है ना, हेल्थ। इस चीज के ऊपर अगर आप देखोगे, फॉर एग्जाम्पल आर्टिकल 19 का एग्जाम बात करते हैं, right to freedom of expression. अब वो आपकी एब्सोल्यूट फ्रीडम नहीं है कि आप बोल रहे हैं कि भाई आर्टिकल 19 में मेरे पास फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और आप जाकर के बोल रहे हो कि ये धर्म खराब है, वो धर्म बुरा है, इस धर्म के लोगों को काट देना चाहिए, मार देना चाहिए, है ना, दे आर नॉट इंडियंस, इनको भगा दो इंडिया से। इस तरीके के एक्सप्रेशन आप नहीं कर सकते जिससे कि रायट्स हो जाएं, पब्लिक ऑर्डर जो है वो उसका वॉयलेशन हो जाए, सेंटिमेंट्स जो है वो प्रभावित हो, है ना, वो आहत हो जाए, एग्रेशन आ जाए, सोसाइटी के अंदर जो है यूनिटी का कॉन्सेप्ट है वो हिल जाए। इस तरीके का एक्सप्रेशन आप नहीं कर सकते हैं। तो वो रिस्ट्रिक्शन है, कोर्ट ने आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है। आपके पास राइट टू गैदरिंग है कि आप किसी भी जगह पर गैदर हो सकते हो, गवर्नमेंट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर सकते हो। लेकिन प्रोटेस्ट करने का मतलब ये नहीं कि हथियार लेकर के जा रहे हो, बंदूक निकाल करके, और वो बंदूक लेकर के, हथियार लेकर के, और फिर जाकर के उनको वहां पर वो बोल रहे हो कि हमारे पास तो we have right to protest, है ना। लेकिन भाई राइट टू प्रोटेस्ट है पीसफुल प्रोटेस्ट करने का है, उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन है। गन्स लेकर के आप गैदरिंग नहीं कर सकते हो, आर्म्स लेकर के गैदरिंग नहीं कर सकते हो। लेकिन हम तो इंडियंस हैं, we are Indians, we don't follow these rules. हम तो वही बोलते हैं जो हमें अच्छा लगता है। हमारे अकॉर्डिंग राइट क्या है? राइट वो है जो हमें सही लगता है, है ना। हर किसी को अपना ओन वे है राइट्स को सम-, समझने का, तो उसी लगता है। तो जब भी कोई प्रोटेस्ट होता है तो आप देखना प्रोटेस्ट में सब लोग बंदूक, लड़ाई झगड़ा, पब्लिक प्रॉपर्टी का वॉयलेशन, उसको तोड़ेंगे, है ना, उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। जैसे अभी CAA को लेकर के, CAA को लेकर के रिसेंट एग्जांपल, CAA जो है उसको लेकर के प्रोटेस्ट हुआ, पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय कर दिया गया, है ना। स्टेट के अगेंस्ट आप देखोगे प्रोटेस्ट हुआ, वॉयलेंट, गोली बंदूक लेकर के पुलिस वगैरह उनके ऊपर भी चीजें चीज की गई, आम नागरिक मरे, रोड जाम हो गए, रोड ब्लॉक हो गए, ट्रेन की जो ट्रैक्स थे वो ब्लॉक हो गए। तो ये ब्लॉक करने से, ये रोड जाम करने से, पब्लिक प्रॉपर्टी को फायर, आग लगा देने से नुकसान किसका है? बाकी अदर पीपल्स का, बाकी अदर पर्सन्स का, है ना, उनके Fundamental Rights का वॉयलेशन है। तो इस तरीके की कोई भी चीज नहीं कर सकते आप कि किसी दूसरे का फंडामेंटल राइट वो वॉयलेट हो जाए। In the name of, in the sake of your fundamental right, you can not do such things which violate others right.
है ना। और इसीलिए Fundamental Rights के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस जो है वो लगाई जाती हैं। स्टेट रिस्ट्रिक्शंस लगाता है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाता है। अब ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस का मतलब ये नहीं है कि वो अपनी मर्जी से कोई भी रिस्ट्रिक्शन लगा दे। फॉर एग्जाम्पल, जब ये पावर दे दी कि स्टेट जो है वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इंपोज कर सकता है, लगा सकता है, तो हो सकता है कि उसके नाम पर स्टेट आपके मेन मेन Fundamental Rights को ही खत्म कर दे, ठीक है, रिस्ट्रिक्शंस लगा दे कि आपके पास ये भी कोई राइट है ही नहीं, राइट टू इक्वालिटी नहीं है। ये होने की पॉसिबिलिटी बहुत रहती है। तो ऐसे में कोर्ट को पावर दे दिया गया कि रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करने का पा-, काम पार्लियामेंट करेगा, लेकिन वो राइट है, करेक्ट है कि नहीं, रीजनेबल है कि नहीं, इसका डिसीजन कोर्ट करेगा, सुप्रीम कोर्ट करेगा। हमारे इंटरप्रिटेशन जो कॉन्स्टिट्यूशन का करता है, राइट जो है वो कोर्ट के पास है, सुप्रीम कोर्ट के पास है, जुडिशरी के पास है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि ये रिस्ट्रिक्शंस ठीक है तो बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो कंटिन्यू रहेंगे, है ना। तो क्वालिफाइड है हमारे Fundamental Rights, एब्सोल्यूट नहीं है कि कभी लगे कि हमारे पास तो राइट टू फ्रीडम है और जो करने की इच्छा, जो मन करे वो करो, और तुम्हारा मन कर रहा है कि जबरदस्ती जाओ सामने वाले को पकड़ो और पकड़ करके दो मुक्का मार दो, नाक पे मुक्का मार करके नाक तोड़ दो और फिर खुश हो जाओ, wow I am happy now, मेरे को मजा आ गया नाक पर मुक्का मार करके। इस तरीके से की चीजें नहीं कर सकते आप, क्योंकि आपने दूसरे वाले का फंडामेंटल राइट वॉयलेट कर दिया, ठीक है। तो एब्सोल्यूट फंडामेंटल राइट नहीं है, ठीक, क्वालिफाइड है, रिस्ट्रिक्शंस है। तो ये बैलेंस बना करके रखते हैं सोसाइटी और व्यक्ति के सामाजिक जो है ना, उन दोनों के बीच में एक बैलेंस हमेशा बनाया हुआ रहता है, हमेशा इधर से चलता है, ठीक है। अब इसके साथ साथ अगली चीज वो भी समझना है, इसको भी समझिए। All of them are available against the arbitrary action of the state. However, some of them are also available against the action of private individuals. को समझिए, हमारे जितने भी Fundamental Rights है ना, वो सारे के सारे Fundamental Rights वो स्टेट के अगेंस्ट आपको प्रोटेक्शन देते हैं। स्टेट के अगेंस्ट, स्टेट की डेफिनेशन हम देखेंगे अभी जब आर्टिकल 12 हम इसको करेंगे तो, तो स्टेट के अगेंस्ट आपको प्रोटेक्शन देते हैं। स्टेट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन मतलब कि सरकार, गवर्नमेंट वो किसी भी तरीके से आपके राइट्स का वॉयलेशन नहीं कर सकती, रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा सकती, उसके कुछ लिमिटेशंस उनके ऊपर रहती है। लेकिन कुछ राइट्स ऐसे भी हैं जो स्टेट के साथ साथ इंडिविजुअल्स के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं। फॉर एग्जांपल इसका मैं बताता हूं, अगर हम बात करते हैं तो आर्टिकल, सिंपल सा आर्टिकल अगर हम बात करें तो आर्टिकल हम 17 ले लेते हैं। अनटचेबिलिटी, हमने अनटचेबिलिटी को क्रिमिनल ऑफेंस माना है, अबोलिश कर दिया है।
तो ये आर्टिकल 17 जो है ना, अनटचेबिलिटी, ये आपका राइट अगेंस्ट स्टेट भी है और राइट अगेंस्ट इंडिविजुअल भी है। इंडिविजुअल क्यों? क्योंकि जो अनटचेबल वाला बिहेवियर करता है वो कौन करता है? स्टेट थोड़ी करता था पहले से, वो तो इंडिविजुअल लोग करते हैं, है ना। लोग आपस में एक दूसरे से करते थे कि यार, you are not equal to us, है ना, सो दूर रहो, तुम्हारी परछाई भी हम पर नहीं पड़नी चाहिए, है ना, तुम हमसे छोटे हो, तुम हमसे नीचे हो, है ना, तुम अछूत हो, छुआछूत होगा, हमारे पास मत आओ, हमारे गांव में मत आओ, हमारे घरों के पास मत आओ, यहां से दूर जाओ। तो इस तरीके के बिहेवियर करने वाले कौन होते हैं? लोग होते हैं ना, सोसाइटी होती है, सोसाइटी में रहने वाले लोग होते हैं, पर्सन्स होते हैं। तो उसके अगेंस्ट भी ये राइट है। आप इस केवल अगर मान लेते कि नॉर्मली हम सबको लगता है कि स्टेट वही कोई ऐसा काम करेगा जो इन राइट्स का वायलेशन करेगा तभी हम कोर्ट्स में, कोर्ट में जा सकते हैं, ऐसा नहीं है। अगर कोई पर्सन है, आप किसी विलेज में रहते हैं, सिंपल सी चीजें समझिए, आप एक विलेज में रहते हैं और उस विलेज में अलग-अलग कम्युनिटीज हैं, कई सारे समुदाय रहते हैं। एक कम्युनिटी जो है वो वहां पर, क्योंकि इक्वल राइट है इंडिया में तो सबके पास बराबर राइट है। अब एक कम्युनिटी है, उस कम्युनिटी में मान लीजिए मैरिज हो रही है, शादी हो रही है, ठीक है, और वो चाहते हैं कि वो भी घोड़े के ऊपर बैठ करके धूमधाम के साथ, गाजे बाजे के साथ पूरे गांव का राउंड लगाते हुए और फिर अपनी बारात लेकर के जाएं। शादी में ऐसे होता है, जब हिंदू मैरिज होती है तब आप देखना कि बारात लेकर के जाई जाती है, बारात बोलते हैं ना, और उसमें बहुत सारे लोग जाते हैं, ढोल बाजा गाना वाना चलता रहता है। ये वही बारात है जिसमें नागिन डांस होता है, वो बहुत ज्यादा सारे दारू पी करके नागिन डांस करते हैं, खतरनाक खतरनाक टाइप के नागिन डांस आपको देखने को मिलेंगे, है ना, नाली में गिर करके, रोड पर गिर करके जो वहां पर है, और भयंकर भयंकर किस्म के गाने, और तेरे इश्क में नाचेंगे, इस टाइप के गाने चलते हैं। तो मान लीजिए वो एक कम्युनिटी है, वो गांव के बिल्कुल मिडल से, बीचों बीच से बारात लेकर के जा रहे हैं और उस पर जा रहे हैं घोड़े पर बैठ करके। अब वहां पर गांव के बीच में कोई एक अदर कम्युनिटी है, उनको लगता है कि यार ये जो कम्युनिटी जिनकी बारात जा रही है, जिनकी शादी हो रही है, घोड़े पर बैठ करके जा रहे हैं, कि they are, they belong from lower community, they are not equal to us. तो इनकी हिम्मत कैसे होगी कि ये हमारी यहां से निकले हैं इस तरीके से करके, इनको पैदल जाना चाहिए और गांव के बाहर से जाना चाहिए, आउटर साइड से जाना चाहिए। तो ऐसे में लोग देखते, देखना इंडिया में ऐसे होती हैं, ऐसी घटनाएं होती हैं कि वो जो स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी के जो लोग होते हैं, जो वहां पर पावरफुल हैं, थोड़े ज्यादा मजबूत होते हैं, तो वो उनको रोकते हैं, मार पिटाई करते हैं, ठीक है, और उनके साथ लड़ाई झगड़ा करते हैं और उनको मजबूर करते हैं कि भाई तुम गांव के बाहर से जाओ, तुम छोटे हो, तुम नीचे हो, इक्वल नहीं हो, तुम हमारी बराबरी नहीं कर सकते, है ना, तुम हमारी गली से निकलोगे तो हमारी गली खराब हो जाएगी, भ्रष्ट हो जाएगी, हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, है ना। तो तुम छुआछूत वाला इस चीज के कि तुम्हारी हिम्मत कैसे होगी कि हमारे कुएं से, हमारी इस तरफ से तुम लोग यहां पर आ जाओ, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं।
क्लियर? तो ऐसी चीजों के अगेंस्ट आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। नॉर्मली नहीं जाते हैं, सबको लगता है कि यार ये तो लॉ एंड ऑर्डर का मामला है, पुलिस के पास जाते हैं सब। पुलिस के पास जाओगे तो पुलिस तो वही जिस तरीके से वर्क करती है वैसे ही वर्क करेगी, जैसे भी जो भी चीजें हैं। लेकिन ये आपका फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन है, ये चीज समझिए। आर्टिकल 17 का वॉयलेशन है, छुआछूत का वॉयलेशन है। इंडिविजुअल्स ने किया, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जाकर के केस करो, सीधा सुप्रीम कोर्ट में जाओ आर्टिकल 32 का यूज करते हुए अगेंस्ट इंडिविजुअल, है ना। तो स्टेट के अगेंस्ट भी हो गया, इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी हो गया। एक मूवी देखना आप, और <clears throat> अगर हम बात करते हैं, जैसे हम बात करेंगे ना कि आपने एक सीरीज है जिसको हम बोलते हैं आश्रम, आपने नाम सुना होगा आश्रम सीरीज, देखी होगी आश्रम नाम से आपने कोई वेब सीरीज है जिसका अगर हम बात करें बॉबी देओल वाली है ना, बाबा जाने सबके मन की बात, जप नाम जप नाम जप नाम, इस तरीके से डायलॉग है। तो उनको भी आप देखना कि वहां पर भी इस तरीके की एग्जाम्पल्स आपको उसमें मिलेगी उस सीरीज के अंदर कि किस तरीके से कम्युनिटी में डिस्क्रिमिनेशन होता है कम्युनिटी के थ्रू, इंडिविजुअल किस तरीके से दूसरे इंडिविजुअल्स के राइट्स का वॉयलेशन इंडिया में करते हैं। ठीक है, इसको समझना है। क्लियर? तो ये है। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट की, अगेंस्ट की, तो अगर हम बात करते हैं आर्टिकल 23, ठीक है, अगर हम बात करें आर्टिकल 24 राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में, आर्टिकल 23 फोर्स्ड लेबर, बंधुआ मजदूरी। तो बंधुआ मजदूरी कौन कराता है? स्टेट तो नहीं कराता। स्टेट तो पकड़ करके जबरदस्ती नहीं कहता कि चलो आओ सब लोग जितने भी एक एरिया में पर्टिकुलर, चलो सब लोग आओ और आकर के अब तुम लोग यहां पर सड़क बनाने का काम करो, जबरदस्ती बनवाओ उनसे, मार पीट करके, डंडे मार करके, ऐसा तो होता नहीं है। ऐसा भी नहीं कहता कि आओ हमारे घर में काम करो। ये फोर्स्ड लेबर, बंधुआ मजदूरी, ये करवाने का काम कौन करता है? ये इंडिविजुअल्स करते हैं, है ना। इंडिविजुअल जो लोग होते हैं वो लोग कर रहे होते हैं, तो इंडिविजुअल करते हैं। आपने देखना कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बात करूं तो आ, पुराने टाइम में जब गुलामी, दास प्रथा जब चलती थी, तो दास प्रथा कौन करते थे? जो बड़े बड़े लोग होते थे, पैसे वाले लोग होते थे, वो अपने लिए कुछ गुलाम बना करके रखते थे, कुछ दास उनको रखते थे, उनसे अपनी सारी सर्विस करवाते थे, अपना सारा काम उनसे करवाते थे। ठीक है, तो वो सारी की सारी चीजें होती थी। ऐसे ही और भी बहुत सारी चीजों में, बहुत सारे मामलों में आप देखना इस तरीके की चीजें मिलती है। जैसे देवदासी, मंदिर के अंदर जबरदस्ती किसी गर्ल को, लड़की को भगवान के नाम पर वहां पर प्रोवाइड कर देना, फिर उसके बाद उसके साथ जो भी हो, जैसा भी एक्सप्लोइटेशन हो, उसके ऊपर कोई वो नहीं करना। तो ये वर्क कौन करता है? स्टेट थोड़ी करता है, इंडिविजुअल लोग करते हैं। तो ये राइट अगेंस्ट इंडिविजुअल भी है। चाइल्ड लेबर आर्टिकल 24, चाइल्ड लेबर स्टेट तो करवाता नहीं है, लोग करवाते हैं। आप देखना छोटे होटल्स हैं और बहुत सारे होटल्स रहेंगे, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स रहेंगे, चाय की दुकान होगी, ढाबा होगा। उन ढाबे पर आप देखना कि छोटू वर्क करने के लिए क्या रखा जाएगा कि छोटू है ना वर्किंग कर रहा है, छोटू नाम से वो बर्तन धोते हुए मिलेंगे, आपके जितने भी आ, साफ सफाई है वो करते हुए मिल जाएंगे, आपको ऑर्डर सर्व करते हुए वो वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। आप खुद भी भूल जाते हैं उस टाइम की भाई इनके Fundamental Rights का वायलेशन है, आप खुद भी जाकर के उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, आप खुद बोलते हैं चाय वाली दुकान पर, चाय की शॉप पर जाकर के आप बोलेंगे क्या कि ये छोटू एक चाय देना, ए छोटू सुट्टा लाना जरा सुट्टा, इस तरीके की चीजें बोलते हैं, ए छोटू जरा ऑर्डर ले जल्दी आ, ए छोटू जरा प्लेट साफ कर। तो वो कौन कर रहा है? स्टेट तो नहीं कर रहा, इंडिविजुअल कर रहा है, ठीक है। तो ये इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। इन मामलों को लेकर के आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। आपको कहीं पर भी लगता है कि इस तरीके से चाइल्ड लेबर हो रहा है, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जाओ, कोई मामला ही नहीं कहीं पर रुकने का, है ना, सीधा सुप्रीम कोर्ट में जाइए, ठीक। तो ये हो जाता है 23 और 24। तो कुछ प्राइवेट इंडिविजुअल्स के एक्शंस के अगेंस्ट हैं और कुछ वो बाकी अगर आप देखोगे सब के सब स्टेट के अगेंस्ट तो है ही, ये आपको मिलेगा, ठीक है। आगे चलते हैं next. Some of them are negative in character, that is place limitations, that is place limitations on the authority of the state, while other are positive in nature, conferring certain privileges on the persons. Fundamental rights के बारे में अगर जब भी हम बात करते हैं तो आपको मैक्सिमम यही देखने को मिलता है, यही चीजें आपको समझ में आती हैं और आपको इसके बारे में मैक्सिमम लोग यही बोलते भी हैं कि Fundamental rights are negative in nature, but वो कंप्लीटली करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। नेगेटिव का मतलब है कि रिस्ट्रिक्शंस लगाना। Fundamental rights more negative, but कुछ जो है वो पॉजिटिव राइट्स भी हैं, इसको भी समझना। नेगेटिव राइट्स का मतलब जैसे कि आप बात करते हैं कि भेदभाव नहीं कर सकते, ठीक है, किसी के साथ कास्ट, क्लास, जेंडर, रेस, उनके बेसिस पर आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, वो रिस्ट्रिक्शंस उसने अब लगाए। तो जब रिस्ट्रिक्शन लग गए तो रिस्ट्रिक्शंस के बेस पर ये हो गया, ठीक है, आपने प्रतिबंध लगाए, रोक दिया किसी चीज को, ठीक, तो वो उनको हम बोलते हैं नेगेटिव राइट। नेगेटिव का मतलब खराब हो गया, ऐसा नहीं है। पॉजिटिव का मतलब किसी चीज को आप सपोर्ट कर रहे हैं, उनको प्रमोट कर रहे हैं, तो प्रमोट करने वाले भी राइट हैं। जैसे कि हम बात करते हैं कि रिलीजन, रिलीजन की अगर बात करें तो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, वो आपको प्रमोट करने के परमिशन देता है कि आप अपने रिलीजन किसी भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है, प्रमोट कर सकते हो, कुछ भी चीजें आप देखोगे कर सकते हैं। आर्टिकल 29 और 30, ठीक है, या अगर हम बात करते हैं कि आर्टिकल 15(4, ठीक है, आर्टिकल 16 में जो यहां पर रिजर्वेशन का जो प्रोविजन है, रिजर्वेशन जो है वो पॉजिटिव राइट में आ जाते हैं कि वो सोसाइटी के कुछ सेक्शंस को प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है, सोसाइटी के सेक्शंस को प्रमोट करते हैं, ठीक है, तो वो उसके अंडर में आ गए, रिस्ट्रिक्शंस इंपोज नहीं करते, उनको प्रमोट कर रहे हैं, है ना। तो पॉजिटिव राइट्स भी होते हैं, जैसे ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन, ओबीसी का रिजर्वेशन, शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्वेशन, शेड्यूल ट्राइब के लिए रिजर्वेशन, इस तरीके का रिजर्वेशन। तो Fundamental Rights में आपको पॉजिटिव और नेगेटिव का ब्लेंड मिलेगा, ठीक है। वो नेचर जो है वो मोर जो है नेगेटिव है, लेकिन उसमें पॉजिटिव राइट्स भी इंक्लूड है, इनहेरेंट है, ठीक है। Blend of positive and negative rights जो है आप इसको कह सकते हैं। इसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने आपको पहले भी बता दी थी, जिसको आपने देख लिया था, they are justiciable allowing persons to move the courts for their enforcement if and when they are violated. न्यायोचित है, ठीक है। कभी भी अगर आपका फंडामेंटल राइट का वायलेशन होता है तो आप डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हो। आर्टिकल 32 आपको इसके पावर देता है सुप्रीम कोर्ट के लिए, इवन हाई कोर्ट के लिए भी आपके पास पावर है। आर्टिकल 226 ये यहां पर मिलता है, ठीक है, अनुच्छेद 226 ये वर्क करता है। तो ये दोनों है, आप कोर्ट में जाकर के डिमांड कर सकते हो, ये भी एक है, न्यायोचित है, जस्टिसेबल है। They are defended and guaranteed by the Supreme Court, hence the aggrieved person can directly go to the Supreme Court, not necessarily by the way of appeal against the judgment of High Court. Normally हम सुप्रीम कोर्ट में किसी भी मामले को लेकर के जाते हैं तो उसको हम अपील के थ्रू लेकर के जाते हैं, है ना। पहले कोई मामला डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या सेशन कोर्ट में गया, फिर वहां से आपने उसके अगेंस्ट हाई कोर्ट में अपील की, फिर हाई कोर्ट के अगेंस्ट आपने सुप्रीम कोर्ट में अपील की, अपीलिएट ज्यूरिसडिक्शन इसको बोला जाता है। लेकिन Fundamental Rights क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मस्ट है किसी भी सिटीजन, किसी भी पर्सन के डेवलपमेंट के लिए, तो इसका वॉयलेशन अगर होगा तो इसके वॉयलेशन को रोकने के लिए आप डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हैं, सीधा सुप्रीम कोर्ट में। आपको इसको बोलते हैं ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, ठीक है, कोर्ट की ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन मतलब उसके लिए आपको बाकी कोई प्रोसेस अपील वाला सिस्टम नहीं करना पड़ता, कोई परमिशन की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट कोर्ट में जाओ, सुप्रीम कोर्ट में सीधे जाकर के वो उसके अगेंस्ट आप डिमांड रख सकते हो, ये चीज है।
They are not sacrosanct or permanent. The parliament can curtail or repeal them, but only by a constitutional amendment act and not by an ordinary act. Moreover, this can be done without affecting the basic structure of the constitution. The amendability of fundamental rights is explained in article chapter 11. वो मैं आपको बताऊंगा चैप्टर 11 जब आएगा अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट का। अभी मेन चीज समझिए कि हमारे Fundamental Rights जो कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए ना, वो परमानेंट नहीं है। अगर आपको लगता है कि फंडामेंटल राइट मिल गए और ये हमेशा के लिए वैलिड रहेंगे तो ऐसा नहीं है। रिक्वायरमेंट, जरूरत के अनुसार टाइम टू टाइम उनमें चेंज किया जा सकता है, ठीक है, उनमें बदलाव किया जा सकता है, उनमें अमेंडमेंट किया जा सकता है, उनको जरूरत पड़ी तो उनको रिमूव भी किया जा सकता है, डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं किसी फंडामेंटल राइट को, किसी को इंक्रीज भी कर सकते हैं, एड ऑन भी कर सकते हैं, किसी में अमेंडमेंट भी कर सकते हैं। केवल एक ही कंडीशन है कि Fundamental Rights में अगर आप अमेंडमेंट कर रहे हो तो आर्टिकल 368 का यूज होगा, ठीक है। और कोई भी ऐसा अमेंडमेंट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट नहीं करना चाहिए ना। बेसिक स्ट्रक्चर में जो भी चीजें डाली हुई है सुप्रीम कोर्ट ने टाइम टू टाइम हमारे बेसिक स्ट्रक्चर के अंडर में बहुत सारी चीजें, बहुत सारे प्रोविजंस को उसमें एड ऑन किया है, तो आप उस बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट नहीं कर सकते। विदाउट वॉयलेटिंग बेसिक स्ट्रक्चर आप कोई भी काम किसी भी फंडामेंटल राइट में अमेंडमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इस चीज को समझिए। अब किस तरीके की चीज है इसको समझते हैं, इसका एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं। जैसे हमने क्या किया, हमने आर्टिकल 31 जो था, ठीक है, right to property, right to property, इसको हमने फंडामेंटल राइट से हटा करके आर्टिकल 300 ए में डाल दिया, ठीक है। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट किया इसके लिए, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ, हमने हमारे एक फंडामेंटल राइट को कंप्लीटली खत्म कर दिया। टाइम टू टाइम हमने फंडामेंटल राइट्स ऐड भी किए। फॉर एग्जाम्पल हमने एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट जो 2002 में हुआ, उससे हमने क्या जोड़ा, हमने right to education article 21 A के अंडर, उसमें हमने right to education add on कर दिया। नाइन्टी सेवंथ अमेंडमेंट हुआ, ठीक है, नाइन्टी सेवंथ अमेंडमेंट हुआ जिसमें हमने कोऑपरेटिव सोसाइटीज एस्टेब्लिश करना आर्टिकल 19 के अंडर अपना फंडामेंटल राइट बना दिया। तो दैट मीन कि हमारे फंडामेंटल राइट्स जो है ना वो परमानेंट नहीं है, उनमें चेंज किया जा सकता है, अमेंडमेंट किया जा सकता है, इंक्रीज किया जा सकता है, डिक्रीज किया जा सकता है, लेकिन कोई भी ऐसा प्रोविजन नहीं कर सकते जो कि बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन करे। और ये डिसीजन लेगा कौन? Supreme court. सुप्रीम कोर्ट ये बताएगा कि फंडामेंटल राइट में वो बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन करता है कि नहीं करता।
ठीक है, अगर बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन करता है तो कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर देगा, असंवैधानिक घोषित कर देगा। सिंपल सा चीज है, असंवैधानिक। जैसे इससे पहले भी कई बार हमारे पार्लियामेंट ने 1970s का जो टाइम था, जो टाइम पीरियड था, उस टाइम, उस दौर में कितनी बार कई सारे अमेंडमेंट हुए, उसमें Fundamental Rights के ऊपर कई सारे रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करने की कोशिश की। कॉन्स्टिट्यूशन ने, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, उनको नल एंड वॉइड कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल उनको घोषित कर दिया। तो ये सारी की सारी चीजें, पावर जो है ना बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन करने की, ये सुप्रीम कोर्ट के पास ही है। तो ऐसे में अगर आपसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ जाए कि consider the following statement regarding fundamental rights of India, और उसमें आपको स्टेटमेंट दे दी जाए एक कि Fundamental Rights आर सैक्रोसेंट और परमानेंट इन नेचर, कि मौलिक अधिकार स्थायी हैं, ठीक है, या अलंघनीय हैं, संशोधन नहीं किया जा सकता, कटौती नहीं की जा सकती, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगी। इस तरीके की स्टेटमेंट्स दी जाती हैं। मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा अभी, एक दो और इसके फीचर्स बता देते हैं, फिर उसके बाद आपसे पूछ लेते हैं। They can be suspending suspended during the operation of a national emergency except the right guaranteed in article 20 and 21. हमारे जितने भी Fundamental Rights हैं उनको कुछ स्पेशल हमारे एनवायरमेंट स्पेशल कंडीशंस ऐसी होती है इंडिया में जब आप उनको सस्पेंड कर सकते हैं, लेकिन आर्टिकल 20 और 21 इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे आर्टिकल्स हैं, ऐसे Fundamental Rights हैं जो किसी भी कंडीशन में आप उनको सस्पेंड नहीं कर सकते। कोई भी कंडीशन हो, कैसी भी कंडीशन हो, आप उनको सस्पेंड कर ही नहीं सकते हैं, वो आपके पास हमेशा रहेंगे। ठीक है, एक ये भी फीचर है कि मिनिमम गारंटी है कि आपके पास लाइफ एंड लिबर्टी की गारंटी है कि आपकी जान आपसे कोई नहीं छीन सकता जबरदस्ती, चाहे वो कैसी भी सिचुएशन आ गई हो। ठीक है, ये चीज देख लेना है। अब आपसे यहां से एक क्वेश्चन बन जाएगा, उसको समझिए। प्रीलिम्स का एक एमसीक्यू का मैं क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं, उसका आंसर आप देना। एक एग्जाम्पल के टाइप पर मैं आपसे बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से क्वेश्चन जो है यहां पर प्री के अंदर आपसे पूछ लिया जाएगा। ध्यान से सुनना सभी लोग। Consider the following statements regarding fundamental rights in Indian Constitution. <clears throat> First, fundamental rights are non justiciable. Second statement, fundamental rights provides security only against state or and not against individual. Second statement, fundamental rights are available for all the residents in India. ठीक है, या all the fundamental rights are available for all the residents in India.
ठीक है, ये हो जाएगा। और फोर्थ स्टेटमेंट दे दिया जाएगा कि Fundamental Rights आर परमानेंट, और फिर आपको कहा जाएगा choose the correct answer, correct option. और फिर आपको ऑप्शंस देंगे A one and two, one two three correct, B one two three four correct, ठीक है, C one two three four all wrong, और D only two and four correct. तो इसमें आपको करेक्ट आंसर देना है। जल्दी से आंसर दीजिए, सभी लोग आंसर दीजिए कि क्या इसमें करेक्ट आएगा, ऑप्शन कौन सा करेक्ट आएगा, ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट रहेगा इसमें। ऑल रॉन्ग, वेरी गुड। तो जिन जिन ने भी थर्ड यानी डी वा, सी वाला ऑप्शन सेलेक्ट किया ना, थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट किया ऑल रॉन्ग, वो बिल्कुल करेक्ट है। इस चारों की चारों स्टेटमेंट जो गलत हो गई, रॉन्ग हो गई, कोई भी स्टेटमेंट इसमें करेक्ट नहीं है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछे जाएंगे एमसीक्यू के लेवल पर। जो प्रीलिम्स वाले एग्जाम होते हैं, कोई भी एमसीक्यू का एग्जाम होगा उसमें इसी तरीके से क्वेश्चन आपसे आस्क किया जाता है, पूछा जाता है, ठीक है। और भी कई सारी स्टेटमेंट जो है वो बन सकती हैं। जैसे मैं आपसे केवल यस और नो में पूछूंगा, आप बता देना कि can parliament amend the part three of Indian constitution, can parliament have the right या have the power of amendment of amend to amend the part three of Indian constitution? क्या पार्लियामेंट के पास ये शक्ति है कि वो संविधान का भाग तीन उसमें संशोधन कर सकती है? यस और नो, केवल यस और नो में कर देना है, ओनली यस और नो। पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल में जा करके डालना, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, वहां पर पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला में यस आएगा करेक्ट आंसर। आप सब लोग नो क्यों दे रहे हो भाई? यस आएगा, कर सकती है, अमेंडमेंट कर सकती है। हम सिर्फ क्वेश्चन क्या पूछा कि क्या पार्लियामेंट Fundamental Rights में अमेंडमेंट कर सकती है या नहीं, सिर्फ इतनी स्टेटमेंट थी, सिंपल स्टेटमेंट थी, इसको ज्यादा कॉम्प्लेक्स करने की जरूरत थी नहीं। कर सकती है, अमेंडमेंट करने का बात है, है ना। तो आप देखोगे तो हमने आज किया ना, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट किया, हमने एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट किया, हमने नाइन्टी सेवंथ अमेंडमेंट किया Fundamental Rights में। अमेंडमेंट हुआ कि नहीं हुआ? एड ऑन हुए कि नहीं? किसने किए? पार्लियामेंट ने तो किए, ठीक है। अगर स्टेटमेंट ये होती कि parliament can amend ऑल द Fundamental Rights, या या ये स्टेटमेंट होती कि parliament can make changes in fundamental rights which violate the basic structure of Indian constitution, तो वो स्टेटमेंट गलत हो जाती। ठीक है, कि अगर मूल ढांचे वाले हिस्से को भी अगर वोलेट करते तो वो स्टेटमेंट गलत हो जाती उस टाइम। लेकिन हमने तो सिंपल सी स्टेटमेंट दी थी कि क्या भाई अमेंडमेंट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तो सिंपल सी चीज है, बिल्कुल कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन फंडामेंटल अगर बेसिक स्ट्रक्चर का वोलेट करेगी तो नहीं कर सकते, तब नो आता। तो ये बेसिक बेसिक सी चीजें समझना है। एक और स्टेटमेंट कई बार आपसे पूछ लिया जाएगा, और वो ये पूछ लिया जाएगा कि कैन इंडियन फंडामेंटल, या ये देख सकते हैं कि can fundamental all the fundamental rights can be suspended during emergency situations. क्या इस तरीके की स्टेटमेंट दे दिया जाए कि सभी Fundamental Rights जो हैं उनको एक आपातकालीन समय में उनको सस्पेंड किया जा सकता है, तो वो भी गलत है। इंडिया में दो Fundamental Rights ऐसे हैं जो किसी भी सिचुएशन में कभी भी सस्पेंड नहीं होते हैं, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21। ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको डेवलप करनी होगी Fundamental Rights के इन फीचर्स को लेकर के। ये जो फीचर्स वाला पार्ट था ना, यहां से एमसीक्यूज में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, रेगुलर आएंगे, और मेंस के इश्यूज भी जुड़े हुए हैं जो मैंने आपको उसके साथ डिस्कस किए। ठीक है, तो ये कर सकते हैं। हालांकि ध्यान रखना कि जो आर्टिकल 19 में जो आपके पास जो आ, छह मूल अधिकार थे, अब ये सात हो गए हैं, अब इसमें एक और जुड़ गया है, एड ऑन हो गया है। ठीक है, अब इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटी ये भी एड ऑन हो गया है, तो इसको अपडेट कर लेना है। ठीक, जो ये सिक्स राइट्स है ना, इसमें लिखा है कि the six rights guaranteed by the article 19, क्योंकि ये बुक अगर आप देखोगे तो इसमें भी आप देख लेना कि जो फंडामेंटल आर्टिकल 19 के जो आ, जितने भी राइट्स हैं उनको अगर आप एक्सटर्नल बेसिस पर, अगर इंडिया में नेशनल इमरजेंसी लगी है आर्टिकल 352, अगर इसका यूज करके, इसके भी दो बेसिस होते हैं आर्टिकल 352 के, वो नेशनल इमरजेंसी वाले में मैं बताऊंगा कि वार और एक्सटर्नल एग्रेशन, ये दो एक्सटर्नल बेसिस होते हैं, ग्राउंड होता है जिस बाहरी आधार पर, तो आर्टिकल 19 के सारे के सारे Fundamental Rights जो हैं आपके सस्पेंड हो जाते हैं ऑटोमेटिकली। लेकिन अगर आप इंटरनल बेसिस पर लगाते हैं, जिसको आप आर्म्ड रिबेलियन बोलते हैं, ठीक है, तो आर्टिकल 19 के सारे Fundamental Rights ऑटोमेटिकली सस्पेंड नहीं होते हैं। उसको सस्पेंड करने के लिए प्रेसिडेंट को एक ऑर्डर पास करना पड़ेगा, एक जारी करना पड़ेगा, और उस ऑर्डर में वो क्लियरली मेंशन करना पड़ेगा कि कौन कौन से फंडामेंटल राइट को हम इस टाइम पीरियड के लिए सस्पेंड कर रहे हैं। ठीक है, उसके लिए ये प्रोविजन है, इसको हम उसमें दिखाएंगे, वो आप देख लेना। इमरजेंसी वाले चैप्टर में हम पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर 16 में बहुत डिटेल से हम पढ़ने जाएंगे इसको। ठीक, Their scope of operation is limited by article 31 A, है ना। Saving of laws providing for acquisition of estate, संपत्ति के अधिग्रहण पर कानून की सुरक्षा, ये जो है ये यहाँ पर है, इसको भी देख सकते हैं। तो इनको आप चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं, आपका काम का नहीं है। इसको हम राइट टू प्रॉपर्टी के जब हटाने की बात करेंगे ना, और dispute between fundamental rights and directive principles of state policy, DPSP और Fundamental Rights के बीच के डिस्प्यूट को जब हम एक्सप्लेन करेंगे तब उसमें जाकर के हम इस चीज को डिटेल में देखेंगे। Their application to the members of armed forces, paramilitary forces, police forces, ठीक है, intelligence agencies and analogue services can be restricted, है ना, और and abrogated by the parliament, article 33, ये भी है। हमारे जब Fundamental Rights को सस्पेंड करने की बात कर रहे हैं तो सभी सिटीजन्स के लिए Fundamental Rights अवेलेबल हैं, लेकिन कुछ लोग जो ऐसी सर्विस में होते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर की, स्टेट की सर्विस में होते हैं, जो हमारे देश की इंटरनल सिक्योरिटी, कंट्री के एक्सटर्नल सिक्योरिटी, कंट्री की यूनिटी, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल इंटरेस्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आर्म्ड फोर्सेज हो गए, है ना, पुलिस फोर्सेज हो गए, आईबी, सीबीआई, तो उनके राइट्स को रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है और पार्लियामेंट उनके राइट्स को रिस्ट्रिक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप आर्मी में हो गए तो आपके पास right to expression, freedom of speech expression वाला वो नहीं रहेगा कि आप कहीं पर भी पब्लिक प्लेस में जाकर के कोई भी फ्रीडम दे रहे हैं, कोई भी स्पीच दे रहे हैं, कोई भी बात अपने मन में जो बात आई वो बता रहे हैं। आप रो के एजेंट हैं, आर ए डब्ल्यू के एजेंट हैं, है ना, इंडिया के सिटीजन है, और आप आकर के पब्लिक में आकर के बता रहे हैं कि इंडिया की गवर्नमेंट ने मेरे को पाकिस्तान में जासूसी करने भेजा था, है ना, they asked me to implant a bomb, they asked me to make some suicidal bombing plans वगैरह वगैरह, इस तरीके की। तो इस तरीके की चीजें आपके पास नहीं है कि आप जाकर के एक्सप्रेस कर दो। आपके पास संघ एक वो बनाने का राइट नहीं है कि आप एक यूनियन बना लें अपनी, जैसे यूनियन होती है ना, ऑल इंडिया फार्मर यूनियन, इस तरीके से किसान संघ इस तरीके से होता है। तो आपके पास वैसा यूनियन बनाने के नहीं है कि आप बना लो कि ऑल इंडियन रो एजेंट यूनियन या आईबी यूनियन, मिलिट्री यूनियन इन सर्विस में कि भाई हम सब लोग हड़ताल कर देंगे सरकार के खिलाफ, government fulfil our demands, otherwise we protest against government, हम हड़ताल करेंगे, जुलूस निकालेंगे। इस तरीके के राइट्स उनके पास नहीं होते, ये रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं, ठीक है। उनके पास बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस इस तरीके से टाइम टू टाइम पार्लियामेंट उनके ऊपर लगाई रहती है। इनके लिए 1950s में कई सारे एक्ट भी बनाए गए थे उनके जो Fundamental Rights को वॉयलेट करने के लिए। और अगर आपका ऐसे फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होता है तो आप आर्टिकल 32 का यूज नहीं कर सकते हैं, आप कोर्ट में जाकर के डिमांड नहीं कर सकते हैं कि भाई देखो हमें तो राइट प्रोवाइड किया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने, लेकिन गवर्नमेंट ने, क्योंकि मैं मिलिट्री में हूं तो इन्होंने मेरे Fundamental Rights पर रिस्ट्रिक्शन लगा दिए, मेरे को ये Fundamental Rights चाहिए, नहीं कर सकते।
ठीक है, डिमांड नहीं कर सकते, एक्सेप्शन है ये, इस चीज को बोलते हैं एक्सेप्शन, Fundamental Rights का एक्सेप्शन। और ये जरूरी है इंडिया की सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो इंडिया का तो कबाड़ा हो जाएगा सारा का सारा। कोई भी, कोई भी जासूसी सूचना, इंडिया का वर्क काम नहीं कर पाएगा। ब्यूरोक्रेसी जब हड़ताल पर चली जाएगी, जुलूस पर चली जाएगी, गवर्नमेंट के अगेंस्ट चली जाएगी, वर्क कौन संभालेगा, काम कौन करेगा, इंडिया की यूनिटी इंटीग्रिटी कौन करेगा, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। तो ये जो पर्सन है ना, जितने भी एजेंसीज के, हमारे जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, तो ये सब लोग सेक्रीफाइस करते हैं अपने राइट्स को। वो इक्वल राइट्स, उनके पास कुछ पावर्स होती हैं, तो पावर्स के साथ साथ सेक्रीफाइस भी करना पड़ता है, है ना। कहते हैं ना, एक great power comes with great responsibilities, एक महान शक्ति एक महान उत्तरदायित्वों के साथ आती है। तो जब आप भी आईएएस या आईपीएस ऑफिसर बनेंगे तो आपके पास पावर भी होगी, तो आपके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी रहेंगे, ये भी ध्यान रखना। कुछ सेक्रीफाइसेस आपको भी करना पड़ेगा अपना Fundamental Rights का। तो ये भी है हमारे। एक और भी चीज है, इसको भी समझिएगा, जो मेन फीचर्स में अगर हम बात करते हैं, ये तो हो गए उन लोगों के लिए जो कुछ स्पेशल कैटेगरी में आते हैं, आर्म्ड फोर्सेस में आ गए, है ना, पुलिस फोर्सेस में आ गए, पैरामिलिट्री में, सिक्योरिटी एजेंसीज में, इसके अंदर आ गए। लेकिन इंडिया के सिटीजन्स जो हैं उनके Fundamental Rights भी कुछ एरियाज में विदाउट नेशनल इमरजेंसी के भी रिस्ट्रिक्ट किए जा सकते हैं, बिना राष्ट्रीय आपातकाल लगाए हुए। ठीक, उस चीज को देखते हैं। हाँ, यही बात होगा बिल्कुल सही कि हमारी बात, हमारी मांग पूरी करो, नहीं तो वो वाली बात बता दूंगा, ऐसे ही चलता। जैसे घर में भी होता है ना, आपको किसी का अपने भाई बहन का सिगरेट पता चल जाता है और फिर आप उनसे अपने मर्जी से काम करवाने की कोशिश करते हैं, फिर आप ब्लैकमेल करते हैं अपने भाई बहन को, है ना, कि मान लीजिए आपका, आ, आप दो ब्रदर एंड सिस्टर हैं और आपको पता चल गया कि आपके सिस्टर है उसका एक बॉयफ्रेंड है, वो उससे मिलने के लिए जाती है, ठीक है, फिर उसके बाद तुम हर बार उसको ब्लैकमेल करने लग जाओगे, देखो मेरे लिए चॉकलेट ले आना चुपचाप से, है ना, मेरे लिए बैट ले आना, मेरे लिए आइसक्रीम ले आना, नहीं तो मैं वो वाली बात बता दूंगा मम्मी पापा को कि तुम कहाँ जाते हो। किसके जैसे फैमिली मैन मूवी देखी होगी आपने, ओ sorry web series, family man web series देखना, बहुत अच्छी वेब सीरीज है। जो मनोज वाजपेयी के जो, जो बच्चे हैं, बेटा और बेटी, वो देखना, वो बड़े गजब इसी तरीके से करते हैं। इवन अपने पापा को भी ब्लैकमेल करते हैं, मम्मी को भी ब्लैकमेल करते हैं कि ये काम कर दो, ये दिला दो, नहीं तो मैं ये बता दूंगा। श्रीकांत डायरेक्ट पापा बोलते श्रीकांत ये काम करा दो, नहीं तो मैं ये बता दूंगा। <laughs> तो ऐसे इंडिया के फिर सारे फोर्सेस वाले भी करते, तो इंडिया का तो शासन व्यवस्था वगैरह चीजें चल ही नहीं पाती, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम यहां पर हो जाती। अब नॉर्मल सिटीजन्स के राइट्स को भी रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है without national emergency. Article 34 martial law इसके लिए प्रोविजन करता है। Their application can be restricted while martial law is in force in any area. Martial law means military rule imposed under abnormal circumstances to restore order, Article 34. It is different from the imposition of national emergency. फौजी कानून या सैन्य शासन, आपने नाम सुना होगा ना, अफस्पा। अफस्पा का नाम आपने सुना होगा बहुत सारे जगह पर, नॉर्थ ईस्ट में, जम्मू कश्मीर में, इसको लेकर के बहुत, इसके अगेंस्ट में भी बहुत सारे प्रोटेस्ट होते रहते हैं, इसको लेकर के बहुत सारी डिमांड भी होती रहती है, अफस्पा को कि हटाना चाहिए, अफस्पा है यहाँ पर नहीं रहना चाहिए, है ना। तो अफस्पा एक ऐसी कंडीशन है जब मान लेते हैं कोई एक एरिया है, वहां पर लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखना, मेंटेन करना बड़ा मुश्किल है, वहां पर इंडिया के अगेंस्ट, स्टेट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट चल रहा है, और वो ऐसा प्रोटेस्ट है अगर उसमें लॉ एंड ऑर्डर स्ट्रिक्ट नहीं बनाओगे तो पब्लिक प्रॉपर्टी, बाकी लोगों की लाइफ जो है वो थ्रेट में पड़ जाएगी, खतरे में पड़ जाएगी, और सेपरेटिस्ट जो ग्रुप है वो वहां पर डोमिनेंट हो जाएंगे। तो ऐसी चीजों में लॉ एंड ऑर्डर बनाने के लिए मार्शल लॉ लगाया जाता है, सैन्य कानून लगाया जाता है, ठीक है। और वहां पर फिर Fundamental Rights जो हैं, जो सिटीजन है उनके Fundamental Rights जो हैं वो रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। जैसे कि मार्शल लॉ के टाइम जो वहां पर मिलिट्री फोर्सेज जो वहां पर ड्यूटी कर रहे हैं, उनके पास राइट होता है कि वो किसी भी पर्सन को किसी भी टाइम विदाउट एनी नोटिस उनकी चेकिंग कर सकते हैं, विदाउट एनी नोटिस किसी को अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। केवल शंका के आधार पर, केवल उनको लग रहा है कि भैया ये पर्सन जो है गड़बड़ कर सकता है, चीजें हो सकता है, वो कर सकते हैं। किसी भी time, any time without any notice किसी भी हाउस को जाकर के चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको लगता है कि, सिर्फ लगता है आपको इस तरीके से लगता है कि सामने वाला कोई पर्सन है, कोई ऐसा पर्सन है जिसके कारण थ्रेट हो सकता है किसी की लाइफ को, आपकी लाइफ को या अदर्स की लाइफ को, तो आप उसको सूट एट साइट गोली भी मार सकते हो, उड़ा भी सकते हो। इस तरीके के राइट्स है सारे के सारे, मोस्टली Fundamental Rights जो हैं वो सस्पेंड हो जाते हैं। इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे डिटेल में जब आर्टिकल 34 को हम एक एक करके बहुत डिटेल में जाकर के एक्सप्लेनेशन आपके लिए लेकर के आएंगे तब, ठीक है। जब आर्टिकल 32 कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम 33, 34 को बहुत डिटेल से डिस्कस करेंगे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। बेसिकली ऑप्शनल में यहां से क्वेश्चन बहुत आते हैं और जीएस में भी यहां से क्वेश्चंस जो है सेकंड पेपर में बहुत पूछा जाता है। आर्टिकल 34 जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं मार्शल लॉ। इंटरनल सिक्योरिटी में भी होता है। अफस्पा जो है वो मार्शल लॉ का ही वो है। जैसे कि हम बात करते हैं तो भारत में तीन जगह पर मार्शल लॉ अभी तक लगता रहा है। एक नॉर्थ ईस्ट स्टेट जो है तो 1960s से वहां पर अफस्पा टाइम टू टाइम पर लगा ही रहता है। इरोम शर्मिला का नाम अगर आपने सुना हो तो उन्होंने आ, हंगर स्ट्राइक, भूख हड़ताल भी उन्होंने की हुई थी। काफी ऑलमोस्ट 16 इयर्स तक उन्होंने भूख हड़ताल की इस अफस्पा को वहां से हटाने हटाने के लिए। पंजाब अगर आपने नाम सुना हो, ठीक है, तो नाइनटीन एटीज में, एटीज में पंजाब के अंदर अफस्पा लगाया गया। अगर आपने जम्मू एंड कश्मीर आप जानते हैं तो नाइनटीन नाइंटीज से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अफस्पा एप्लीकेबल है। पंजाब में अब हटा लिया गया है, ठीक है, नाइनटीन एटीज में, क्योंकि वहां पर टेररिज्म बहुत ज्यादा हो गया था, ड्रग्स की स्मगलिंग बहुत ज्यादा हो गई थी, उड़ता पंजाब हो गया था। उड़ता पंजाब, आपने अगर मूवी देखी हो ना उड़ता पंजाब, जिसने नहीं देखी वो देख लेना उड़ता पंजाब, तो उस तरीके की चीजें थी। तो वहां से ये नाइनटीन एटीज में अफस्पा लगाना पड़ा वहां पर। बड़ी मुश्किल से हमने पंजाब को कंट्रोल किया, नहीं तो टेररिस्ट एक्टिविटीज, ड्रग्स स्मगलिंग बहुत एक्सट्रीम लेवल पर चली गई थी। अफस्पा के थ्रू वहां पर कंट्रोल किया गया। अब नॉर्थ ईस्ट और जम्मू एंड कश्मीर, यहां पर आपके सामने अफस्पा रहता है और बाकी कहीं पर भी अफस्पा नहीं है। तो ये भी है, वहां पर भी आपके Fundamental Rights को जो है रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। ठीक, मूवीज देख लेना चाहिए आपको, फिल्में है ना बहुत काम की होती हैं, कई सारी फिल्में, कई सारी मूवीज, काफी सारी वेब सीरीज बहुत रियलिस्टिक होती हैं और वो आपको बहुत ही बिहेवियरल अप्रोच प्रेजेंट करती हैं आपके लाइफ के बारे में, सोसाइटी के बारे में, सारे वर्क के बारे में, हर चीज के बारे में। तो उसको जरूर करना है, हमेशा देखना है आपको। जो जो मैं मूवी यहां पर रिकमेंड करता हूं या जो जो वेब सीरीज मैं रिकमेंड करता हूं उनको जरूर वॉच करना है, देखना है जरूर। वो आपके अंडरस्टैंडिंग को, लेवल को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जाएंगे। मजे के साथ साथ चीजें आप उनको कर पाओगे, समझ पाओगे। ठीक है, चलिए, most of them are directly enforceable, self executory, while a few of them can be enforced on the basis of a law made or given giving effect to them. ज्यादातर तो डायरेक्ट ही स्वयं ही प्रवर्तनीय है, कुछ को कानून की मदद से बनाया जाता है, है ना, और इस तरीके प्रभावी बनाया जाता है। और इस तरीके के कानून, such a law can be made only by the parliament and not by state legislature, so that uniformity throughout the country is maintained. Article 35 ये क्लियरली बोलता है कि इस तरीके के लॉज जो हैं वो केवल पार्लियामेंट ही बना सकते हैं, क्योंकि पार्लियामेंट अगर बनाएगा तो पूरे ऑल इंडिया लेवल पर एक जैसे कानून, एक जैसे लॉ जो है वो रहेंगे, अलग-अलग नहीं रहेंगे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रहे। अब इसके बाद हम आर्टिकल 22, 12, अब यहां से हमारे Fundamental Rights के एक-एक आर्टिकल स्टार्ट होंगे। अब यहां से हम हर आर्टिकल को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ चलेंगे कि कौन से आर्टिकल का क्या प्रोविजन है, किस तरीके से है। ठीक है, क्लियर। तो आज थोड़ा सा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तबीयत थोड़ी सी डाउन है, तो आज ज्यादा आगे इतना कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे। तो अब आपसे Fundamental Rights की अब सीरीज चलेगी, काफी लंबी सीरीज चलेगी। ठीक है, बहुत अच्छी सीरीज रहेगी जिसमें हम अलग अलग Fundamental Rights को अलग अलग क्लास में एक्सप्लेन करेंगे, प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से। नॉर्मली आप देखोगे तो आपको लोग सिर्फ, बहुत सारे लोगों ने करवाया भी हुआ है Fundamental Rights आपको, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, यूट्यूब पर दुनिया भर के लोगों ने कराया, लेकिन वो केवल बुक वाली चीजें उन्होंने बता दी कि इसमें इसका मतलब ये है, इसमें इसका मतलब ये, एप्लीकेशन नहीं बताया कि कैसे यूज होगा, उसको कनेक्ट नहीं किया है कि किस तरीके से चीजें होंगी, मेंस में किस तरीके से उसका यूज होगा। तो मेन है एप्लीकेशन, उसका एप्लीकेशन बताना। मैक्सिमम सब लोग आपको बस ये बताते हैं कि इस प्रोविजन में ये है, इसमें ये है, इसमें ये है, आर्टिकल 15.1 में ये है, 15.2 में ये है, 15.3 में ये है, दिस एंड दैट ओनली, बस इतना बताएंगे। लेकिन मेन चीज है कि हम उसको मेंस में यूज कैसे करेंगे, उससे रिलेटेड इश्यूज को कैसे डील करें, मेजर इश्यूज, मेन फोकस वहां पर रहना चाहिए। तो हर आर्टिकल से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं, मेजर इश्यूज हैं, उन इश्यूज को हम डील करेंगे यहां पर, ठीक है। प्री का तो चीज चले गई, लेकिन मेंस की चीजें भी आपके साथ कंप्लीटली साथ के साथ चलती रहेंगे। तो इसको लाइक शेयर करना है जितने भी हमारे दोस्त हैं, और जब भी Unacademy का कोर्स ज्वाइन करें तो ये रेफरल कोड यूज कीजिएगा मेरे दोस्त सभी, ठीक है। रेफरल कोड में यही कोड आपको अप्लाई करना है, L Y live, L Y L I V E. जब भी Unacademy का कोर्स ज्वाइन करें तो एल वाई लाइव कोड लगा करके कोर्स ज्वाइन करना, इससे आपको फीस में डिस्काउंट हो जाएगा टेन परसेंट और हमारी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। और ये ध्यान रखना है कि पर्सनल गाइडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, और पर्सनल गाइडेंस का मतलब है कि आप डायरेक्ट एक्सेस मिले टीचर के साथ बात करने में। आपको आज के टाइम में देखोगे ना, विदाउट टीचर मैनेजर असिस्टेंट लोग से ही बात होती है आपकी, मैक्सिमम टीचर के साथ बातचीत ही नहीं हो पाती है, है ना। टीचर को एक इस तरीके का दर्जा दे दिया है कि टीचर इतने बिजी हैं कि वो स्टूडेंट से बात ही नहीं कर सकते, जबकि मेरे को लगता है कि इस तरीके की टेंडेंसी जो है वो बहुत खराब है, गलत है, क्योंकि जब तक स्टूडेंट और टीचर के बीच में डायरेक्ट कन्वर्सेशन नहीं होगा तो गाइडेंस हो ही नहीं सकती है, ठीक है। और ये जरूरी है, ये रिक्वायर्ड है। अगर किसी को पास कराना है, सक्सेसफुल बनना है, तो टीचर स्टूडेंट के बीच में कन्वर्सेशन होना वो जरूरी है, डायरेक्ट बातचीत होना वो जरूरी है, है ना। तो वही पर्सनल गाइडेंस कहलाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके की प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस आपके लिए अवेलेबल हो तो Unacademy का कोर्स ज्वाइन करते टाइम ये कोड जरूर अप्लाई करना, L Y live referral code. इसको हम कोड टू सक्सेस बोलते हैं, आपकी सफलता का कोड इसको कहा जाता है, क्योंकि इससे आपको एग्जाम में डिस्काउंट भी मिलेगा कोर्स ज्वाइन करते टाइम, और पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी, वन ऑन वन मिलेगी। मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मेरी पर्सनल डिटेल्स मैंने डाली हुई हैं, सारी पर्सनल डिटेल्स मिल जाएंगी, डायरेक्ट कॉल कर पाएंगे आप, ठीक है। टेलीग्राम चैनल Unacademy का टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, ठीक है। Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, ये टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर सारी पर्सनल डिटेल्स मिल जाएंगी, मेरे से डायरेक्ट बात कर सकेंगे। थोड़ा सा मेरा रिस्पॉन्स देने में देरी जरूर होगी क्योंकि मैं क्लासेस लेता रहता हूं, तो आपके बहुत बार होगा कि मैं रिसीव नहीं कर पाऊंगा कॉल, लेकिन मैं कॉल बैक करूंगा, हंड्रेड परसेंट आएगी कॉल बैक विद इन 36 आवर्स आपके पास कॉल बैक आएगी, इतना टाइम लग जाएगा, क्योंकि मैं ही सारी चीज़ें डील करता हूँ, है ना। मैं पढ़ाता भी हूँ, पढ़ता भी हूँ, आप सबके लिए चीज़ें रेडी भी करनी पड़ती है मेरे को, और उसके साथ साथ सारे मेरे प्लस के स्टूडेंट्स उनको भी गाइड करना होता है, आपकी भी क्वेरीज होती है, आप भी फ़ोन करते हो तो आपको भी गाइड करना होता है। तो एक वन मैन आर्मी की तरह वर्क करना होता है, तो उसमें थोड़ा सा पेशेंस रखना है, है ना। लेकिन डायरेक्ट मेरे से ही होगी बात। हाँ, आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप पर जब आप मैसेज करते हैं तो मैसेजेस के रिप्लाई मेरे मैनेजर करते हैं, प्रभात मेरे मैनेजर हैं अभी करंट में इस समय, तो वो आपको पीडीएफ में व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर रिप्लाई करने में हेल्प करते हैं। लेकिन जब आप कॉल करते हैं, कॉन्टैक्ट करते हैं, तो सीधी बात आपकी मेरे से होगी, किसी और से नहीं होगी। डायरेक्ट मैं ही करूंगा, मैं ही कॉल बैक करूंगा आपको, ठीक। तो वही पर्सनल गाइडेंस है। तो इसलिए ये ध्यान रखना है कि कभी भी Unacademy का कोर्स ज्वाइन करें, जब भी कोर्स ज्वाइन करें तो एक बार जिसके भी कोर्स से ज्वाइन करें एक बार बात जरूर कर लेना है, क्योंकि बिना पर्सनल गाइडेंस के आगे की सफर, आगे की जर्नी बड़ी मुश्किल रहेगी। बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगे, बहुत सारी हर्डल्स आएंगे आपकी स्टडी के अंदर, तो वो तभी दूर हो सकते हैं, उनको तभी टेक केयर किया जा सकता है जब टीचर के साथ कनेक्ट रहो रेगुलर, ठीक है। तो मेंटरशिप बहुत जरूरी है, तो वो, वो तभी हो पाएगी जब आप पहले से ही बात कर पाए टीचर से। अब बात ही नहीं कर पा रहे हैं तो मतलब समझो फिर तो कहाँ ही मेंटरशिप मिलेगी, है ना। तो कभी मेरे से भी इस LYLIVE कोड का ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी आप मेरे से बात कर लेना पहले, चाहे एक बार बात जरूर करना, जब भी ज्वाइन करें तो बात करना जरूरी है, रिक्वायर्ड है, ठीक है। बात करके फिर ज्वाइन करना। अब लाइक शेयर करते हुए चले जाना है। रात में 9 बजे वाली क्लास है, आज ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी है, hindi मीडियम में क्लास होगी, और उसमें यूएस हेजेमनी, अमेरिकी जो प्रभुत्व है विश्व पर, उसको हम देखेंगे, ठीक है। और अब 1 पीएम पर मैं भी अगर तबीयत ठीक रही तो मैं कल की क्लास लूंगा, अगर तबीयत ठीक नहीं रही तो मैं भी मैं कल की क्लास ना भी ले पाऊँ। 50-50 है, लेकिन आप देख लेना, आपको टेलीग्राम पर मैं नोटिफिकेशन दे दूंगा, और उधर ये शेड्यूल हो जाएगी। अगर क्लास शेड्यूल हो गई तो उसका मतलब समझना कि 100% होगी क्लास, अगर शेड्यूल नहीं हुई तो समझना कि नहीं होगी, ठीक है। वो मेरी एक बार थोड़ा सा रात तक मैं देखता हूँ कि मेरी तबीयत कैसी रहेगी, अगर ठीक रहेगी तो बिल्कुल ज़रूर लेंगे। रात वाली क्लास तो लेंगे, 9 पीएम की मैं ज़रूर लूँगा, उसमें आप सभी आना, मेरा और अच्छा रहेगा, बढ़िया रहेगा, काफ़ी मज़ा आएगा उस सेशन को करने में। लाइक शेयर बहुत करा करो यार, आप लोग लाइक शेयर नहीं करते हो, है ना। लाइक शेयर करना जरूरी है, मस्ट है। मेरे से कोई भी कांटेक्ट कर सकते हो भाई, कोई भी कांटेक्ट कर सकते हैं, किसी भी टाइम कांटेक्ट कर सकता है, मेरे से कोई प्रॉब्लम उस अपने को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई भी लोग हैं कभी भी किसी भी टाइम कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि सब्सक्रिप्शन का लेकर के ही करना है। विदाउट सब्सक्रिप्शन के भी मैं तो सबसे जिसकी भी फ़ोन आएगा, जिस बात करेंगे, समझाएंगे, गाइड करेंगे, एज ए टीचर हमारी ड्यूटी है, ठीक है। लेकिन अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपके साथ हम फिर प्रॉपर टाइम दे सकते हैं, पर्सनली टाइम दे सकते हैं, ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, प्रायोरिटाइज कर सकते हैं आपके साथ, है ना। आपके लिए अलग अलग हर टाइम फिर हमें भी ध्यान रहता है, एक एथिकल, एक मोरल ड्यूटी आ जाती है फिर उसके साथ हमारे कि चलो भाई ये हमारे बिलीव पर आए तो हम इनको कम से कम गाइड जरूर करें, ठीक है। ये चीज़ तो वो लॉन्ग टर्म में आपको हेल्प करता है।
और क्योंकि प्लस पर सब्सक्रिप्शन वाले प्लेटफॉर्म पर सारी क्लासेस, बढ़िया टीचर्स, बेस्ट टीचर्स अवेलेबल हैं, तो उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटेजाइज करना बड़ा ईजी हो जाता है। उसके अकॉर्डिंग क्लासेस का फॉर्मेशन करना, कौन सी पहले लें, किसकी बाद में लें, कौन कौन बेस्ट हैं, किस किस एरिया में हैं, तो वो करना बड़ा ईजी हो जाता है, क्योंकि सारे सोर्सेज, सारी चीज़ें वहां पर अवेलेबल हो जाती हैं। यूट्यूब पर और बाकी जगह पर सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं होती ना, तो वो प्रॉब्लम करता है, वो क्रिएट रहेगी, प्रॉब्लमेटिक रहेगा एरिया वो हमेशा, तो वो दिक्कत रहती है। लिमिटेड टाइम में आपको अच्छी तैयारी करनी है तो कोर्स ज्वाइन करना बेटर वे होता है। बाकी आप तैयारी कैसे भी कर सकते हैं, खुद से भी कर सकते हैं, लोग खुद से भी करते हैं, लेकिन वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है कई बार, और कई बार बहुत मिनिमम मतलब थाउजेंड में से कोई एक पर्सन इस तरीके से होता है, है ना। तो वन थाउजेंड का रिजल्ट आता है, सेवन हंड्रेड का रिजल्ट आता है, तो ट्वेंटी थर्टी लोग होते हैं जो इस तरीके से कर पाते हैं, बाकी मैक्सिमम विदाउट सपोर्ट के नहीं कर पाते हैं। जरूरी है वो, उसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आपका टाइम सेव हो जाता है और आपका रैंक अच्छा आ जाता है तो क्लासेस करने में कोई बुराई नहीं है, अच्छी चीज़ है वो तो, बढ़िया चीज़ है, कर लेनी चाहिए, है ना। और कोई फीस भी बहुत कम है, Unacademy तो लोवेस्ट फीस में बेस्ट क्वालिटी आपको प्रोवाइड करता है। तो फिफ्टी थाउजेंड वन लाख रुपीज़ देख करके अगर आप अपने तीन चार साल बचा सकते हैं, टू थ्री ईयर्स बचा लेते हैं, आप हाई रैंक में आ जाते हैं, प्रॉपर टॉप हंड्रेड में आपको रैंक मिल जाता है, आई ए एस I P S की प्रॉपर पोस्ट मिल जाती है, तो उसमें कोई बुराई वाली बात थोड़ी है, अच्छी ही चीज़ है, है ना। टाइम इज मनी, वैल्यू जो है ना वो टाइम की है, मेन चीज़ वही है। बाकी सब चीज़ें सेकेंडरी है, बाकी सब चीज़ें तुम ले लोगे, जॉब बन लगोगे, जॉब होने पर आपको सब चीज़ें मिल जाएंगी, लेकिन टाइम नहीं मिलेगा। तो time is money, time saving होती है, ठीक है। तो उसमें यहां पर आपको मिलेगा, ठीक है। तो जब भी कोर्स ज्वाइन करें तो LYLIVE कोड जरूर अप्लाई कीजिएगा मेरे दोस्त, ठीक। कोड टू सक्सेस है आपका LYLIVE कोड। और स्पेशल क्लासेस में मैंने एमसीक्यू कंप्लीट करवा दिए हैं ऑलरेडी, तो अगर आपको टेस्ट देना है तो Unacademy के ऐप पर मेरी प्रोफाइल ओपन करना, Lalit Yadav, और वहां पर आपको मेरी स्पेशल क्लासेस मिलेंगी। उन स्पेशल क्लासेस को जाकर के देख लेना, वहां पर मैंने एमसीक्यूज बहुत अच्छे से डिटेल से वन थाउजेंड एमसीक्यूज कंप्लीट करवा दिए। इंग्लिश की एनसीईआरटी अभी नहीं होगी, इस मंथ तो नहीं होगी, may be next month start करें। जॉब के बीच में टाइम निकालना है लेक्चर के लिए, तो उसके लिए भी मेरे पास, मैंने एक वीडियो बनाया आपके पास, आपके लिए, वो देखना। आप मेरे को व्हाट्सअप करना, मेरे मैनेजर आपको भेज देंगे, ठीक है। उसमें मैंने एक प्रॉपर पंद्रह मिनट का एक स्ट्रेटेजाइज वीडियो बनाया हुआ है कि how to balance between job, household work and your studies. तो उसमें वो देख लोगे, आपका क्लियर हो जाएगा, आप कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। थैंक यू, थैंक यू सब दोस्तों को। सर अच्छा अच्छा, थैंक यू, अपने अपने भाई को भी बताया, थैंक यू, थैंक यू दोस्त।
इंग्लिश में थोड़ा सा प्रॉब्लम है ये दोस्त, देखो इंग्लिश में there is a reason we use more Hindi in these sessions, because this channel is particularly a bilingual channel, and bilingual means we have to provide the content in English and the explanation in Hindi only. We can use certain keywords in English, but the mode of teaching should be in Hindi only. So that's why this channel is called bilingual channel. Channel. This channel is not a English channel. So there are several limitations on us as a educator, as a teacher. That's why we are not able to, uh, teach completely in English. ठीक है, but Unacademy have a channel for English medium only, है ना? You can go and watch classes there. You will get all the lectures in English only. And, and, and there are more many educators, best educators, top educators are there who are teaching in English only on Unacademy subscription platform, plus platform. So, so you can go and join that platform also. But on this channel we have some several restrictions that and several guidelines that we have to follow. है ना? We have to teach in Hindi and we have to provide the content in, in English, and we have to use some technical words in English and then we have to explain it in Hindi only. So these are several limitations on like fundamental rights, है ना? Like fundamental rights are not absolute, they came with several restrictions. So this channel is also like <laughs> that, है ना? Uh, this channel features have many features, many good features, but comes with several restrictions. Clear? आप कोई भी उसमें आप देख सकते हो, ठीक है, आप कोई भी क्लासेस देख सकते हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो आपको मिल जाता है। Yes, I can understand that, uh, you are from South India and there is a, uh, linguistic problem that you have, you understand only English, but, uh, please try to understand in Hindi also. If you see the uh, content in English, then you can easily relate it with Hindi. So try to understand that. और क्योंकि because bilingual class है तो मेरे को bilingual ही लेनी पड़ेगी, है ना। आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, इधर आप upcs की प्रिपरेशन कर रहे हो, आप आरएएस के लिए UP PCS, MP PCS, any of the state PCS, any of the state PCS, even NET JRF के लिए आप प्रिपरेशन करते हो, एसएससी के लिए प्रिपरेशन करते हो, जहां पर भी पॉलिटी से रिलेटेड कोई सेक्शन है तो हर एग्जाम में ये क्लास आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी, ऑल द एग्जाम आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। और यहां पर केवल आपको फैक्चुअल चीजें ही नहीं की जाती, आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी वो यहां पर आपको प्रोवाइड की जाती है, बहुत डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो फैक्चुअल के साथ साथ कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग जो है ना वो भी आपकी बेस्ट हो जाएगी और बहुत मजेदार तरीके से होता है। ठीक, आज तो थोड़ी सी तबीयत मेरी खराब थी तो मैं ज्यादा आपके साथ हंसी मजाक नहीं कर पाया, लेकिन जब फुल फ्लो में होता है तो देखना बड़े मजेदार तरीके से क्लासेस चलती हैं। ठीक है, चलिए, तो सभी जब भी Unacademy का कोर्स ज्वाइन करें तो ये रेफरल कोड अप्लाई कीजिएगा, क्लास को लाइक शेयर करिए। आपसे मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सबको बेस्ट विशेष शुभकामनाएं। ठीक, चैनल सब्सक्राइब जिसने नहीं किया वो कर लीजिए। ठीक है, तो आप सबको मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत, लेट्स क्रैक इट।